हेलो बच्चों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है द्रोण स्कूल में। आज के इस वीडियो में हम लोग रिवीजन टाइम प्रैक्टिस की सीरीज को कंटिन्यू करने वाले हैं एंड परसेंटेज का आरटीपी हम लोग यानी कि रिवीजन टाइम प्रैक्टिस करने वाले हैं। बेटा नवोदय विद्यालय के एंट्रेंस एग्जाम बहुत ही नजदीक आ गया है आपको, तो समझ लो ये अंतिम मौका है आपके पास, इसके बाद कोई भी मौका आपको नहीं मिलने वाला है। इसलिए आपको बहुत ही लगन के साथ, बहुत ही मेहनत के साथ रिविजन पे, तैयारी पे जुट जाना है और कोई भी कसर नहीं छोड़नी है जिससे आपको फेलियर मिले। ठीक है, सबसे पहले तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी को बाबा साहेब की जयंती पर बहुत सारी शुभकामनाएं देना चाहता हूं। बेटा उनकी जो, उनका जो जीवन है, उनकी जो लाइफ है, वो हमारे लिए प्रेरणा स्रोत है। देखो कितनी कठिनाइयों से जूझते हुए, लड़ते हुए भी उन्होंने अपना मुकाम हासिल किया और ये पूरे भारत के वो प्रणेता बने, वो अग्रणी नेता बने और सभी वंचितों को उन्होंने दुख से निजात दिलाया, मुक्ति दिलाई, है ना। तो सोचो कि उनके सामने, उनके जीवन में जितनी कठिनाइयां थी उस समय, हमारे जीवन में तो उसका एक हिस्सा भी नहीं है। सोचो कितनी सारी कठिनाइयां झेल करके उसके बाद भी उन्होंने पढ़ाई को नहीं छोड़ा, पढ़ते रहे, पढ़ते रहे, क्योंकि ज्ञान ही एक ऐसा हमारे पास एक ऐसा मिसाइल है एक तरह से कहो, जो आपके दुखों को, दुखों का निवारण करने वाला है, जो आपको सक्सेस की राह पर अग्रसर करने वाला है, है ना। तो इसीलिए हमें लगातार मेहनत करना है, पढ़ाई के क्षेत्र में आगे बढ़ना है और इसी प्रेरणा के साथ बाबा साहेब अंबेडकर के जीवन से प्रेरणा लेते हुए, सीख लेते हुए हमें आगे बढ़ते हुए चलना है और पढ़ाई पे बहुत सारा ध्यान देना है। ठीक है, स्टार्ट करते हैं आज की पढ़ाई। बेटा अगर आपने ARJUN Batch ज्वाइन नहीं किया है तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। ARJUN Batch Navodaya Vidyalaya की तैयारी के लिए जो है हमारे ऐप पे ARJUN Batch चलाया जा रहा है। इसके अलावा फिफ्टी मॉडल पेपर की सीरीज वगैरह है। ये Fau-G Batch है हमारा sainik school की प्रिपरेशन के लिए। अभी के लिए आपके लिए जो जरूरी है वो है फिफ्टी मॉडल पेपर की सीरीज विद वीडियो सॉल्यूशंस। तो इससे बाहर क्वेश्चन बिल्कुल भी नहीं आता है। फिफ्टी मॉडल पेपर सीरीज लेकर के आप अपनी पढ़ाई को एक अंतिम मुकाम, अंतिम अंजाम दे सकते हैं। तो आप इसमें एनरोल करके दस मॉक टेस्ट के साथ प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। स्टार्ट करते हैं आज का, आज का जो सेशन है वो सेशन आज का है रिविजन टाइम प्रैक्टिस का परसेंटेज वाला पार्ट। तो आज की एक ही वीडियो में हम लोग पूरा का पूरा परसेंटेज का जो चैप्टर है उसको कवर करने वाले हैं, क्योंकि फिर बार बार तोड़ तोड़ के करने में वो मजा नहीं आता है, वो फील नहीं आती है ना, कंटिन्यूटी नहीं बनी रहती है। तो इसीलिए इसी वीडियो में पूरा का पूरा चैप्टर हम लोग कंप्लीट करेंगे। ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है ना। चलो स्टार्ट करते हैं बेटा। जितने भी क्वेश्चंस हैं आप सभी पेन कॉपी लेकर के बैठ जाना। हर बार मैं बोलता हूँ यार पढ़ने वाले बच्चे तो हमारे मान ही लेते हैं बात, है ना, बाकी का छोड़ो, तुम तो पढ़ने वाले बच्चे हो। ठीक है, तो आपको क्या करना है, अच्छे से पेन कॉपी लेकर के बैठ जाना है। सभी के सभी क्वेश्चंस का जवाब देते हुए आपको चलना है। कमेंट सेक्शन में जवाब दोगे तो फिर आपका दिमाग थोड़ा और तेज काम करेगा और बढ़िया से आपकी प्रैक्टिस होगी। ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं। This is the first question of this video. क्या कह रहा है, किसी किसी संख्या का 25 परसेंट अस्सी है तो उस संख्या का 45 परसेंट कितना होगा? If twenty five percent of a number is eighty then what will be the forty percent of that number. देखो बेटा बहुत इजी क्वेश्चन है, गुरुजी का जंतर याद करो, हमने आपको बताया था किसके बारे में पूछ रहा है, याद करो। देखो तरीका देखो, किसके बारे में पूछ रहा है, 45 परसेंट के बारे में पूछ रहा है, और किसकी वैल्यू दी हुई है तो 25 परसेंट की वैल्यू दी हुई है। बेटा गुरुजी का जंतर जरा याद करना, तो गुरुजी ने क्या बोला था कि जिसकी वैल्यू निकालनी है उसको ऊपर रखना। क्या बोला मैंने बेटा कि जिसकी वैल्यू आपको निकालनी है, जिसकी वैल्यू निकालनी है, है ना, जिसकी वैल्यू निकालनी है उसको ऊपर रख रखना है, और जिसकी वैल्यू दे रखी है, दी हुई वैल्यू, दी गई वैल्यू, ठीक है, तो जिसकी वैल्यू दे रखी है उसको आपको नीचे रखना है, दी गई प्रतिशत, दी गई परसेंटेज या दिया गया परसेंटेज, जो भी आप लिख सकते हो। और यहाँ पे वैल्यू लिखना है कि इसकी, इस परसेंटेज का वैल्यू कितना दिया हुआ है। देखो कितना सिंपल क्वेश्चन है कि 25 परसेंट की वैल्यू दी हुई है, दी हुई है कितनी, 80, तो किसकी परसेंट, कितने परसेंट की वैल्यू दी हुई है, 25 परसेंट की, है ना। अब ये 25 परसेंट की वैल्यू कितनी है, 80 है, तो वैल्यू की जगह 80 रखो। किसकी वैल्यू निकालनी है, अरे मास्टर 45 परसेंट की वैल्यू निकालनी है, तो 45 को ऊपर रख दो। देखो सीधा गुरुजी के जंतर पे को हमने फॉलो किया, आ गया है ना। जिसकी वैल्यू निकालनी है उसको ऊपर रखना है, दी गई जितनी परसेंटेज की वैल्यू है उसको नीचे रखना है, और इस परसेंटेज के कितनी वैल्यू दी हुई है उसको बगल में रख के मल्टीप्लिकेशन कर देना है बेटा। देखो मल्टीप्लिकेशन करोगे तो ये कितना आएगा, पांच पंजे पच्चीस और पांच नौ पैंतालीस, पांच से काटोगे इसको तो सोलह पचे अस्सी, तो सोलह नवा एक सौ चौवालीस, तो what will be the forty five percent of the number one forty four. देखो कितना इजी है, है कि नहीं। तो अगर इस इस मेथड से जाते हो तो तुम्हारा बहुत सारा टाइम बचने वाला है। या तो आप दूसरे मेथड से ये जा सकते हो कि सबसे पहले तो वो संख्या निकाल लो, जिस संख्या का पैंतालीस पच्चीस परसेंट अस्सी है वो संख्या निकाल लो। तो जब इस प्रकार से जाओगे थोड़ा लंबा चौड़ा मेथड हो जाएगा, है ना। तो हमें तो शॉर्ट ही पसंद है, है कि नहीं। तो हमें क्या करना है, सिंपल गुरुजी का जंतर लगाना है। और किस किस को गुरुजी का जंतर याद है जरा कमेंट सेक्शन में लिखो। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, and this is the next question is here on screen. देखो बेटा क्या कह रहा है कि 0.065 को प्रतिशत के रूप में लिखिए। अच्छा, इसको परसेंटेज के रूप में लिखना है। याद करो बेटा कि जब भी दशमलव से परसेंटेज में बदलते हैं तो क्या करते हैं, 100 से गुणा करते हैं। सिंपल सवाल है कि इसको परसेंटेज के रूप में लिखना है तो 100 से गुणा कर दो, 0.0 0.065 गुणे 100 कर दो। 100 से गुणा कर रहे हैं, दो जीरो है तो दो दशमलव इधर खिसक जाएगा, तो 6.5%। इजी है, अरे बोलो जी इजी है। चलो देखो इजी है चाहे कुछ भी है, लेकिन सबको सॉल्व करते हुए चलना, क्योंकि ये सारे के सारे क्वेश्चंस ना इसी प्रकार के बिल्कुल एग्जाम्स में आपसे पूछे जाएंगे। नवोदय विद्यालय के एग्जाम में बहुत करीब है, आप तो जानते ही हो, तो ज्यादा आपको टाइम जो है नहीं लगाना है, जल्दी जल्दी करते हुए चलना है। तेरह दशमलव चालीस का प्रतिशत रूप है, मतलब ये इसके पहले वाले क्वेश्चन में हमने देखा कि दशमलव को परसेंटेज में कन्वर्ट करना था, लेकिन इसमें फ्रैक्शन को परसेंटेज में कन्वर्ट करना है। चाहे दशमलव को परसेंटेज में कन्वर्ट करना हो, चाहे फ्रैक्शन को परसेंटेज में कन्वर्ट करना हो, एक ही तरीका हमारे पास क्या है, हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे। तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई करोगे, इसको जब हंड्रेड से गुणा करोगे तो तेरह बटे चालीस और गुणे में सौ हो जाएगा, होगा कि नहीं, है ना। तो बीस दूना चालीस, बीस पंचे सौ, तेरह पचे पैंसठ, यानी कि सिक्सटी फाइव बाई टू की वैल्यू हो जाएगी बेटा thirty two point five percent, thirty two point five percent. हमारा आंसर क्या, अरे बोलो ना, हमारा आंसर क्या, हमारा आंसर है thirty two point five percent. Next question देखो, अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी संख्या इसके बराबर है, यानी कि सीधा सीधा बात कर रहा है कि भाई इसको तुम इवेल्युएट करो, यानी कि सॉल्व करके दिखाओ हमें। याद रखो बदमाश वाला रूल, तुम्हें याद है ना, बदमाश वाला रूल, बोर्ड मास का रूल, यानी कि सबसे पहले ब्रैकेट को सॉल्व करना है, उसके बाद ऑफ मतलब का, तो ऑफ यहां पे है ना, तो ब्रैकेट सबसे पहले देखो कहां कहां पे ब्रैकेट है। ये सबसे बड़ा वाला ब्रैकेट का पेयर अगर मैं बात करूं सबसे बड़े वाले ब्रैकेट की, तो ये बाहर बाहर कुछ यूं कुछ ऐसा लगा हुआ है, है कि नहीं लगा है ना, ठीक है। तो बाहर के ब्रैकेट के अंदर ही सारे ब्रैकेट्स हैं, ये अंदर दो भाग इसमें बटा हुआ है, देखो ये छोटे वाले ब्रैकेट का पेयर और फिर इधर छोटे वाले ब्रैकेट का पेयर। इसका मतलब कि इसको मुझे अलग से सॉल्व करना है और इसको मुझे अलग से सॉल्व करना है। कह रहा है 25 का 100%, तो 25 का 100% का की जगह पे गुणा रख देंगे, 100% मतलब परसेंट निकालने के लिए बटे 100 से भाग देते हैं। देखो 100 की जगह 100 रखेंगे, परसेंट की जगह बटे 100 रख देंगे, ठीक है। तो 100 बटा 100 ये खत्म हो गया, टाटा बाय बाय ये गया। और ये प्लस में क्या करना है, 25 का 25%, तो 25 का 25% मतलब गुणे 25% का मतलब 25 बटा 100, 25 का तो 25 हमने लिखा, का की जगह पे गुणा रख दिया, 25% का मतलब 25 बटा 100, ठीक है। तो यहां देखो 25 चौक, 25 चौके 100, यानी कि ये 25 बटे 4 आ रहा है ना, ये तो 25 आ रहा है, तो 25 प्लस 25 बटे ये 4 आ रहा है, यानी कि इसका मतलब क्या हुआ, पच्चीस बटे चार का मतलब क्या हुआ कि पांच दशमलव कुछ हो रहा है ना, पांच चौक सॉरी छह, छह दशमलव दो पांच, तो सिक्स पॉइंट टू फाइव और six point two five plus twenty five, तो ये टोटल मिलाकर के हो रहा है thirty one point two five is the correct answer, ठीक है। The option number, option number B will be the correct answer, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। This is the fifth question of this video. देखो बेटा, देखो ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस हम लोग करेंगे, ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, ठीक है। और तुम्हें तो पता ही है कि लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब तो करना ही है, तो वो सब तो तुम करोगे ही, क्योंकि मैं उस चीज पे ज्यादा फोकस करता नहीं हूँ। पढ़ाई पे सबसे पहले ध्यान देते हैं, बाकी बच्चों को डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए। मास्टर का एक ही फंडा है कि बच्चे जो है पढ़ाई के रास्ते पे जब चले, जब पढ़े तो उनको डिस्टर्बेंस कोई नहीं आनी चाहिए, ठीक है। तो इसलिए मैं बीच में नहीं बोलता, और बाकी तुम अपनी समझदारी के साथ, अपनी होशियारी के साथ मास्टर की थोड़ा बहुत हेल्प किया करो। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखो, नौ सौ का एक्स परसेंट बराबर पैंतालीस का चार सौ परसेंट है, तो एक्स का मान ज्ञात कीजिए। If x percent of nine hundred equal to four hundred percent of forty five then find the value of x. कह रहा है कि नौ सौ का एक्स परसेंट, अच्छा जी, तो नौ सौ का एक्स परसेंट तो नौ सौ गुणे एक्स बटा सौ, कह रहा है कि बराबर है पैंतालीस का चार सौ परसेंट, तो पैंतालीस गुणे चार सौ परसेंट तो चार सौ बटे सौ हो गया, है ना जी। चलो जी, अब देखो ये डबल जीरो से डबल जीरो गया, मास्टर गया, ये देखो ये भी गया, तो नाइन इंटू एक्स ये हो गया नाइन एक्स, ये पैंतालीस चौके एक सौ अस्सी हो गया, तो नाइन एक्स बराबर एक सौ अस्सी अगर है तो क्या मैं कह सकता हूं कि नौ दुना अट्ठारह यानी कि एक्स की वैल्यू जो है वो बीस आ गई। बोलो मुन्ना, बोलो बच्चे, है ना, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, ट्वेंटी आ गई। ऑप्शन नंबर सी हमारा सही आंसर है। चले अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे बेटा, क्वेश्चन नंबर सिक्स देखो क्या कह रहे हैं कि एक आईपैड के मूल्य में छह परसेंट की कमी आ गई, छह परसेंट की कमी आ गई। अब आईपैड का मूल्य six seven six eight zero हो तो आईपैड का आरंभिक मूल्य ज्ञात करें। The cost of an iPad decreased by six percent. Now the cost of the of iPad is rupees sixty seven thousand six hundred eighty. Then find the initial price of the iPad. देखो एक आईपैड है यार, प्यारा सा है ना, इसके प, इसके मूल्य में छह परसेंट की कमी आ गई। अब बात ध्यान से समझना बेटा, बात यहाँ पे क्या आप समझोगे, यहाँ पे गुरुजी का जंतर कैसे आप लगाओगे ये समझना, ध्यान से सुनना कि छह परसेंट की कमी आ गई तो भाई कमी आने से पहले जो इसकी वैल्यू रही होगी, जो इसकी प्राइस रही होगी, वो रही होगी हंड्रेड परसेंट। क्या ये बात सत्य है गुरुजी? बिल्कुल सही बात है। अच्छा हंड्रेड परसेंट में छह परसेंट की कमी हो गई तो हंड्रेड माइनस छह, तो क्या मैं बोल सकता हूं कि चौरानवे परसेंट वैल्यू बची हुई है, और जो वैल्यू बची हुई है वो तो दे रखी है ना। देखो चौरानवे परसेंट कह रहा है कि अभी का जो मूल्य है वो है सड़सठ हजार छह सौ अस्सी। तो बेटा देखो सड़सठ हजार छह सौ अस्सी किसकी वैल्यू है, चौरानवे परसेंट की वैल्यू। हमें आईपैड का आरंभिक मूल्य यानी कि जो शुरुआत में मूल्य था हंड्रेड परसेंट की वैल्यू निकालनी है। गुरुजी का जंतर लगेगा, चौरानवे परसेंट की वैल्यू दे रखी है और हंड्रेड परसेंट की वैल्यू निकालनी है। क्या लगा लोगे बोलो? चलो जी लगा ही देते हैं, है ना। तो चौरानवे परसेंट की वैल्यू दे रखी है तो चौरानवे को हम लोग क्या करेंगे, चौरानवे को नीचे रखेंगे। किसकी वैल्यू निकालनी है, हंड्रेड की निकालनी है तो हंड्रेड को ऊपर रखेंगे। चौरानवे परसेंट की जो वैल्यू दे रखी है वो sixty seven thousand six hundred eighty दे, दे रखी है, है ना। तो एटी इंटू इसको ऐसे कर देंगे, ठीक है। अब नाउ अब देखो मास्टर यहाँ कैलकुलेटर का यूज तो करेगा ही यहाँ पे, सुनो कर लेते हैं। तो six seven six eight zero six seven six eight zero and divided by ninety four, so this is coming out seven twenty. So हमने यहाँ पे सेवन ट्वेंटी रखा और इंटू हंड्रेड। तो देखो बेटा सेवन ट्वेंटी ये क्या हो जा रहा है, ये सेवन ट्वेंटी इंटू हंड्रेड तो बहत्तर हजार रुपए was the initial value, was आरंभिक वैल्यू कितनी थी, बहत्तर हजार रुपए। द आंसर विल बी, बताओ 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 जल्दी जल्दी come on, answer will be seventy two thousand rupees. Option number A will be correct answer. सही है, आगे बढ़े, चलो बढ़ते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ये रहा question number seven. Question number seven देखो, कह रहा है कि एक बाइक सवार अपनी चाल, एक बाइक सवार अपनी चाल 45 किलोमीटर प्रति घंटे से बढ़ाकर 55.8 किलोमीटर प्रति घंटे कर लेता है। कितना? 55.8 किलोमीटर। उसकी चाल में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? अब bike rider increases his speed from 45 kilometre per hour to 55.8 kilometre per hour, what is the percentage increase in his speed? कह रहा है कि भाई एक बाइक सवार है, इसको यार इसको छोटी स्पीड में मजा ही नहीं आता है ना, तो इसने क्या किया, अपनी स्पीड को बढ़ा करके सबसे पहले 45 की स्पीड से चल रहा था और अभी इसने अपनी स्पीड कर ली 55.8 किलोमीटर प्रति घंटे। अब देखो इसमें बढ़ा कितना, जरा देखो, बढ़त निकालने के लिए, वृद्धि निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, जो बढ़ी हुई स्पीड है ना 55.8, उसमें से माइनस कर देंगे जो पहले की स्पीड थी, यानी कि 45 है कि नहीं, 45। तो ये कुल मिला के आ रहा है 10.8 की स्पीड इसकी बढ़ी है, है ना। अब बढ़ी कितने में है, क्या ये 55.8 में बढ़ी है? नहीं, सबसे पहले कितनी थी, सबसे पहले स्पीड थी 45, मतलब बेस कौन है 45 ना। अरे भाई 45 में बढ़ा है ना स्पीड, 45 पहले था, अभी ना स्पीड हुआ है 55.8, तो 45 पहले था तो बेस ये हो गया, यानी कि बेस को नीचे रखेंगे परसेंटेज निकालने के लिए, कितना बढ़ा है तो 10.8 बढ़ा है, तो 10.8 को ऊपर रखेंगे, और कितने में बढ़ा है तो 45 में बढ़ा है, तो 45 को नीचे रखेंगे, परसेंटेज निकालने के लिए 100 से गुणा कर देंगे। वेरी इजी क्वेश्चन। देखो यहाँ पे क्या होगा अब कि पांच नवा नौ पचे पैंतालीस और नौ एक कम नौ, नौ दूना अट्ठारह, एक दशमलव दो हो गया, पांच से काटेंगे तो ये बीस हो गया, बारह पच्चीस साठ, यानी कि सॉरी बारह दूना चौबीस, यानी कि चौबीस परसेंट की वृद्धि हुई है, चौबीस चौबीस परसेंट की इंक्रीमेंट हुआ है, यानी कि बढ़ी है स्पीड। आगे बात समझ में, forty five twenty four percent is the correct answer. चलो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। आप सभी करो बेटा इस क्वेश्चन को, तब तक मैं पानी पी लेता हूं, आप सभी इस क्वेश्चन को करो, कम ऑन जल्दी, आप सभी को करना है, ऐसे ऐसे आलसपना नहीं दिखाना है, है ना, जल्दी जल्दी निपटा देंगे, कोई ज्यादा बड़ा लेक्चर भी नहीं होगा अपना। चलो जी, तो कह रहा है कि एक डब्बे में 650 गेंद हैं, कितने बॉल्स हैं? एक डब्बे में 650 गेंद हैं, इनमें 25% गेंद जो है वो कह रहा है लाल रंग की है, 45% गेंद सफेद रंग की है तथा शेष जो है ना वो पीले रंग की गेंद है। तो पीले रंग की गेंदों की संख्या बताइए। कह रहा है एक box contain 650 balls, out of this 25% of the balls are of red colour, 45% of the balls are of white colour and the rest are of yellow colour. Find the number of balls of yellow colour.
कह रहा है एक डिब्बा है, एक डिब्बे में तीन प्रकार के बॉल्स रखे गए हैं। टोटल कितने हैं? टोटल 650 बॉल्स हैं टोटल, है ना। इस डिब्बे में टोटल 650 बॉल्स हैं। अब इन 650 बॉल्स में से 25% लाल है, यानी कि रेड की अगर मैं बात करूं तो रेड इज इक्वल टू 25%, ठीक है, और बाकी 45% सफेद रंग की है। तो व्हाइट की अगर मैं बात करूं, व्हाइट बॉल्स कितनी है बेटा, तो वो है 45% व्हाइट बॉल्स हैं, है ना, तथा शेष बॉल जो है वो पीले रंग की हैं। तो अच्छा ये बताओ कि टोटल को तो हम लोग 100% मानते हैं, अब इस 100% में से 25% रेड है, 45% व्हाइट है, तो 25 और 45 मिल करके ये कुल मिला करके जो है 40 20 60, यानी कि कुल मिला करके 70% तो यही हो गए, है ना, 70% तो रेड और व्हाइट मिला करके हो गए। अब हमारे पास कितना परसेंट बचा? 100% ये था, अरे भाई पूरा तो 100% मानते हैं ना, है कि नहीं, तो अपने पास 100% था, 100% में से 70% हमने निकाल दिया, बाकी बचा 30%, है ना। तो यानी कि मैं कह सकता हूं कि जो पीली गेंद है ना वो 30% है, पीली गेंद कितनी है? 30% है। कह रहा find the number of balls of yellow colour, यानी कि पीली गेंद की संख्या बतानी है। तो टोटल बॉल्स थे 650, जिसमें से 30% पीली गेंद है, यानी कि 650 का 30% हम लोग निकालेंगे तो 650 इंटू थर्टी बटा हंड्रेड, थर्टी बटे में 100, है कि नहीं, थर्टी बटे में 100, तो 0 से 0 गया, 0 से 0 गया, पैंसठ तिहाई, पैंसठ तिहाई 195, तो 195 balls are of yellow colour. So the answer will be 195, option number B. Let us move to the next question. Question number 9 is here on a screen. बेटा देखो कह रहा है यदि एक संख्या A एक अन्य संख्या B से 150% अधिक है तथा A 150 से 60% कम है तो B का मान ज्ञात कीजिए। तो B का मान ज्ञात कीजिए। If a number A is 150% more than another number B and A is 60% less than 150, then the value of B is। कह रहा है सबसे पहले बात सुनो, दो संख्या है अपने पास A and B, है ना। कह रहा है कि जो A है वो 60% लेस है किससे, 150 से। तो मान लो कि 150 से A जो है ना 60% कम है, कितना परसेंट कम है, 60% कम है। अच्छा सुनो बेटा, अगर A को हम लोग ये इसको 150 को 100% मान लें तो 100 से 60% कम है ना, मतलब 100% में से 60% घटाया, तो क्या मैं कह सकता हूं कि 40% है कौन सी संख्या, A। कह रहा है कि A जो है 60% कम है 150 से, तो 150 से 60% कम मतलब 40% है ना, तो 150 का 40%, 150 का 40% का मतलब 40 बटे 100। इसको जरा अलग से तुम लिखना, ठीक है, इसको अलग से देखना।
इसको आप लोग अलग से ये देख लेना, ठीक है। अब देखो, अब इसका 40 परसेंट, एक सौ पचास का 40 परसेंट, यानी कि यहाँ 20 दूना 40, 20 पंजे 100 और 5 से एक मिनट ऐसे ही कर देते हैं ना, रुक जाओ, डबल जीरो से डबल जीरो ये काट ही देते हैं, एक जीरो से एक जीरो गया और एक जीरो से एक जीरो गया, पंद्रह चौके साठ, यानी कि साठ। साठ कौन है बेटा, ध्यान देना, साठ कौन है, ये जो साठ है ना यही तो हमारा ए है। क्यों मैंने बोला, क्योंकि जो ए है वो 150 से 60 परसेंट कम, मतलब 150 का 40 परसेंट है और 150 का 40 परसेंट तो 60 आ रहा है, आ रहा है ना, तो 150 का 40 परसेंट साठ आ रहा है, ठीक है। ए की वैल्यू हमें पता चल रही, हमें कह रहा है कि वैल्यू ऑफ बी निकालनी है। अब बी के बारे में देखते हैं, यदि एक संख्या ए एक अन्य संख्या बी से 150 परसेंट अधिक है, मतलब ये बात कह रहा है कि जो ये ए है ना, ये किसी अन्य संख्या, कोई और संख्या एक और है बी, ठीक है, अब बी से 150 परसेंट अधिक है, कितना बेटा, 150 परसेंट, एक सौ पचास परसेंट अधिक है, ठीक है। अब देखो फिर वही काम करते हैं, हमने मान लिया, हमने मान लिया जी कि बी की वैल्यू जो है वो 100 परसेंट है, कितनी, 100 परसेंट है। अब इससे 150 परसेंट अधिक है तो 150 परसेंट हमने इसमें जोड़ दिया, यानी कि 100 percent plus 150 percent this is equal to 250 percent. यानी कि मैं कह सकता हूं कि बी का जो 250 परसेंट है वो 60 है। कह रहा है ना कि जो ए है ना वो बी से 150 परसेंट अधिक है, बी को हमने 100 परसेंट मान लिया, 150 परसेंट अधिक तो 100 में 150 जोड़ दिया, यानी कि 250 परसेंट, बी का 250 परसेंट साठ है, ठीक है। तो बी का 250 परसेंट अगर 60 है तो बी गुणे 250 परसेंट मतलब 250 बटे 100, इसकी वैल्यू कितनी आनी चाहिए, 60 के बराबर आनी चाहिए, है ना, इसकी वैल्यू 60 के बराबर आनी चाहिए। अब देखो बेटा, इसकी वैल्यू अगर 60 के बराबर आनी चाहिए तो ये क्या हो गया, ये तो जीरो से जीरो गया, एक मिनट एक मिनट रुको, इधर कैसे काट रहा है मास्टर, सुनो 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 सुनो। तो ये 25 दहा में 250 और 25 चौके 100 है ना, इस जीरो से ये जीरो कट गया, चार का उधर जाके क्या हो जाएगा, गुणा हो जाएगा, तो b is equal to छह गुणे चार तो बराबर चौबीस। सो twenty four is the twenty four जो है वो किसकी वैल्यू है, b की वैल्यू है 24। आगे बात समझ में, b की वैल्यू कितनी है बेटा, 24। तो देखा कितना घुमा फिरा के ये क्वेश्चन दे रहा है, इधर से कान पकड़वा रहा है तुमसे ऐसे, है ना। सुनो, सबसे पहले आपको क्या करना है, आप आपसे ये कहा गया है ना कि जो a है वो 150 से 60 परसेंट कम है, तो a की वैल्यू हमने निकाल ली इस वाले स्टेटमेंट से। उसके बाद b और a के बीच का संबंध कह रहा है, बता रहा है, तो क्या संबंध है, कह रहा है कि जो b संख्या है ना, एक संख्या a एक अन्य संख्या b से 150 परसेंट अधिक है, यानी जो a है वो b से 150 परसेंट अधिक है। तो हमने बी को 100 परसेंट मान लिया, 150 परसेंट अधिक है तो 100 परसेंट में 150 परसेंट जोड़ दिया, 100 परसेंट प्लस 150 परसेंट मिलके 250 परसेंट हो गए। तो बी का 250 परसेंट कितने के बराबर होना चाहिए, ए के बराबर होना चाहिए, जो कि 60 है। तो हमने किया बी का 250 परसेंट साठ के बराबर कर दिया, सो बी की वैल्यू आ गई, है ना। इजी, बताओ इससे इजी क्या ही सवाल आएगा, लेकिन थोड़ा सा थोड़ा सा घुमा फिरा के क्वेश्चन को दिया गया तो तुम लोग हो जाते हो कंफ्यूज बस उतने में। तो कंफ्यूजन नहीं रखना है बेटा, ध्यान से बड़े धैर्य के साथ क्वेश्चन को पढ़ना है, तोड़ तोड़ के क्वेश्चन को पढ़ो, ठीक है। देखो हमने दो भाग में तोड़ा, एक भाग की वैल्यू ऐसे निकाल ली, एक भाग की वैल्यू ऐसे निकाल ली, वेरी सिंपल इज दिस, ठीक है। आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन पे, देखो ये रहा क्वेश्चन नंबर टेन। चलो बेटा आप सभी करने की कोशिश करो। क्या कह रहा है कि एक संख्या एक संख्या का दो गुना दूसरी संख्या के आठ गुने के बराबर है, ठीक है जी। तो पहली संख्या दूसरी संख्या से कितने प्रतिशत अधिक है? Two times of a number is equal to eight times of the second number, by what percent is the first number more than the second number. देखो मैं एक बात बताता हूं आपको, किसकी तुलना में बात पूछ रहा है, कह रहा है कि पहली संख्या दूसरी संख्या से कितने प्रतिशत अधिक है। तो किससे तुलना कर रहा है, तुलना जो कर रहा है, कंपैरिजन कर रहा है, वो दूसरी संख्या से कर रहा है। कह रहा है कि पहली संख्या दूसरी संख्या से कितना परसेंट अधिक है, मतलब तुलना तो दूसरी संख्या से हो रही है ना, तुलना दूसरी संख्या से हो रही है। तो जो जिस संख्या से तुलना हो रही है उसको आपको मान लेना है सौ, सिंपल है, ठीक है। जिस संख्या से तुलना हो रही है उसको आपको मान लेना है सौ। पहली संख्या दूसरी संख्या से कितने प्रतिशत अधिक है कह रहा है, अच्छा ये कह रहा है ना, तो दूसरी संख्या को हमने सौ मान लिया। अब अब ये कह रहा है कि एक संख्या का दो गुना दूसरी संख्या के आठ गुने के बराबर है। तो आपको क्या करना है ना, मान लो कि पहली संख्या बराबर पहली संख्या बराबर x मान लो, ठीक है, पहली संख्या x मान लो। तो अगर बेटा पहली संख्या को x मानोगे तो कह रहा है एक संख्या यानी कि पहली संख्या का दो गुना यानी कि दो गुणे x, x का दो गुना किसके बराबर है, दूसरी संख्या के आठ गुने के बराबर है। दूसरी संख्या को हमने सौ मान रखा है तो दूसरी संख्या के आठ गुने के बराबर है, है ना, तो सौ गुणे आठ के बराबर है। देखो हमारा इक्वेशन बन रहा है कि पहली संख्या जो कि हमने x माना का दो गुना बराबर है दूसरी संख्या के आठ गुने के। अब देखो बेटा यहां से ये कट रहा है तो जाने दो ना, अरे जाने दो भाई, दो चौके आठ, ये तो गया, ये तो गया, है ना। अब देखो ये 400 हो गया, यानी कि x की वैल्यू हो गई 400। X की वैल्यू कितनी हो गई, 400 हो गई। देखो 400, x की वैल्यू हो गई 400, 100 गुणे चार बराबर 400, x की वैल्यू 400 हो गई, यानी कि हमारी पहली संख्या हो गई 400। बेटा ध्यान से देखना कि पहली संख्या है हमारी 400, दूसरी संख्या को हमने मान रखा था 100, तो कह रहा है कि दूसरी संख्या से कितने प्रतिशत अधिक है, कौन? पहली वाली संख्या। तो सबसे पहले देखते हैं कि कितना अधिक है भाई, अरे भाई कितना अधिक है, तो 100, ये 100 है, ये 400 है, तो हम यहां देख रहे हैं कि 300 अधिक है। और चूंकि हमने ऑलरेडी 100 इसीलिए माना ताकि हमारा कैलकुलेशन आसान हो जाए। कैसे कैलकुलेशन आसान होगा कि 100 में ही 300 अधिक है। कोई चीज जब 100 में निकाली जाती है तो ऑलरेडी परसेंटेज में ही होती है, है ना। तो यानी कि 300% हमारा सही आंसर हो गया कि जो दूसरी, जो पहली संख्या है वो दूसरी संख्या से 300% अधिक है। ऑप्शन नंबर ए हमारा सही ऑप्शन हो गया। वेरी इजी क्वेश्चन है ना। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे अपने, जल्दी जल्दी करेंगे बेटा। Question number 11 is here on your screen. देखो ये, अरे ये तो नौवां है ना, इलेवेंथ क्वेश्चन। देखो पढ़ो जल्दी जल्दी, चलो जल्दी से जल्दी ये सारे क्वेश्चन निपटाने की कोशिश करते हैं हम लोग। लक्ष्मी का वेतन गायत्री के वेतन से 12% कम है। यदि लक्ष्मी का वेतन 49,280 है तो गायत्री का वेतन ज्ञात कीजिए। देखो पढ़ो आप सभी और आंसर करने की कोशिश करो। लक्ष्मी का वेतन गायत्री के वेतन से 12% कम है, ठीक है। यदि लक्ष्मी का वेतन इतना है तो गायत्री का वेतन ज्ञात कीजिए। Lakshmi salary is 12% less than Gayatri salary. If Lakshmi salary is 49,218 then find Gayatri salary. कह रहा है लक्ष्मी का वेतन गायत्री के वेतन से 12% कम है। किसका वेतन दिया हुआ है? लक्ष्मी का वेतन दिया हुआ है। तो मान लो बेटा ये है लक्ष्मी, ठीक है, और ये है गायत्री, ये है गायत्री, लक्ष्मी एंड गायत्री। लक्ष्मी का वेतन गायत्री के वेतन से कितना कम है बोलो? गायत्री के वेतन से 12% कम है। लक्ष्मी का वेतन गायत्री के वेतन से 12% कम है, यानी कि गायत्री का वेतन अगर 100% हो तो लक्ष्मी का वेतन जो है वो 12% जो है 12% कम है, है ना। तो 100% में 12% हम लोग घटाएंगे तो ये हो जाएगा 88%, 88%, यानी कि लक्ष्मी का वेतन 88% है, है ना। और कह रहा है कि लक्ष्मी का वेतन दिया भी हुआ है। गुरु जी का जंतर फिर से याद करो बेटा कि लक्ष्मी का वेतन 88% है, ये दिया हुआ है कितना, ये ऑलरेडी दिया हुआ है कि 88% की वैल्यू 49280 है, 280 है। कह रहा है कि किसका, गायत्री का वेतन ज्ञात करो, यानी कि 100% की वैल्यू ज्ञात करनी है। 88% की वैल्यू पता है, 100% की वैल्यू निकालनी है, बोलो निकाल लोगे क्या? देखो 88% की वैल्यू पता है तो जिसकी वैल्यू पता है उसकी उसको नीचे रखेंगे, जिसकी वैल्यू निकालनी है तो उसको ऊपर रखेंगे। 88% की वैल्यू कितनी, 49280 एंड मल्टीप्लिकेशन कर देंगे, सिंपल है। तो हमें गायत्री का वेतन पता चल जाएगा। देखो 88 से अगर मैं भाग दूं तो आठ पंजे चालीस और आठ पंजे चालीस, पांच बार में तो सबसे पहले ये कट रहा है बेटा, तो 440 हो गया एंड 440 के बाद 52 528 बच रहा है, तो 528 आठ चौक आठ छः अड़तालीस और आठ छः के अड़तालीस, तो अड़तालीस चार सौ अस्सी और पाँच सौ अट्ठाईस, ठीक है, छः बार में ये कट जा रहा है 528, तो 560 गुणे सौ यानी कि 56 जो है थाउजेंड हो गया। 56,000 किसकी वैल्यू है? 100% की वैल्यू, और 100% किसकी सैलरी है? गायत्री की। 56,000 will be the correct answer, है ना। इजी क्वेश्चन है, गुरुजी के जंतर पे बेस्ड क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं, कितना सिक्स फिफ्टी सिक्स है ना, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर 12 क्या है? अजय का वेतन जो है वो अनमोल के वेतन का तीन चौथाई है, तो अजय का वेतन अनमोल के वेतन से कितने प्रतिशत कम है? Ajay salary is three fourth of Anmol salary, then by what percent Ajay salary is less than Anmol salary. देखो बेटा ध्यान से सुनना, कह रहा है कि जो अजय की सैलरी है वो अनमोल की सैलरी से, वो अनमोल की सैलरी का तीन चौथाई है। तीन चौथाई का मतलब थ्री फोर्थ है ना, थ्री फोर्थ का मतलब तीन बटे चार, तो यानी कि अजय बटे अनमोल की वैल्यू तीन बटे चार है। ध्यान से समझना कि अजय की जो सैलरी है अनमोल की सैलरी की तीन चौथाई है, तो अजय की सैलरी अनमोल की सैलरी से तीन चौथाई है, तो तीन बटे चार हमने लिखा, ठीक है। अजय बटे अनमोल बराबर तीन बटे चार है कि नहीं, बात आ रही समझ में? तो अजय बटे अनमोल तीन बटे चार हो रहा है। देखो बहुत ही छोटा सा मैं शॉर्ट ट्रिक बताऊंगा, आंसर एक लाइन में आएगा, बिल्कुल एक लाइन में आएगा बेटा। कह रहा है कि अजय का वेतन अनमोल के वेतन से कितने प्रतिशत कम है? अजय का वेतन कितना कम है? अनमोल का वेतन अगर चार है और अजय का तीन है तो कितने की कमी है? तो एक की कमी है, है ना। चार में से तीन या देखो एक की कमी है, कितने परसेंट कम है ये निकालना है ना, कितने परसेंट कम है। सबसे पहले हमने देखा कि कमी तो एक की है, अब परसेंटेज निकालना है। तो अनमोल देखो, अनमोल का पर, अनमोल का वेतन कितना, चार, तो कमी तो चार में है ना, तो चार को नीचे रखेंगे, कितने की कमी है, एक की कमी है, गुणे सौ कर देंगे। अरे परसेंटेज निकल गया नहीं निकल गया, बोलना बेटा, परसेंटेज निकल गया नहीं बताओ, पच्चीस परसेंट की कमी है, है ना, पच्चीस परसेंट की कमी है। तो यहां पे देखो बेटा कि जो अजय का वेतन है वो अनमोल के वेतन से पच्चीस परसेंट कम है। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, सिंपल क्वेश्चन है, कर लोगे, कर लोगे, है ना। चलो तो 25% will be the correct answer. Next question में बढ़ते हैं। ये देखो तेरहवां क्वेश्चन देखो, अश्विन के वेतन में आठ परसेंट की वृद्धि हुई, कुछ महीनों बाद आठ परसेंट की कमी हो गई। यदि वृद्धि से पहले उसका वेतन पैंतालीस हजार हो तो वेतन में होने वाली वृद्धि या कमी ज्ञात कीजिए। सुने बेटा, कह रहा है कि Ashwin salary increased by 8% and after few months it decreased by 8%. If his salary before the increase was is forty five thousand, then find the increase और decrease in the salary. भाई अश्विन ने बड़ा ही अच्छा काम किया बेटा, अश्विन ने बहुत ही अच्छा काम किया, तो उसकी सैलरी को आठ परसेंट बढ़ा दी गई। आठ परसेंट, बॉस ने बोला लो भैया तुम्हारी सैलरी हमने आठ परसेंट बढ़ा दी। फिर अश्विन तो बड़ा खुश हो गया, वो फिर लेजीपन में आ गया, तुम्हारी तरह पढ़ाई फिर नहीं करने लगा, ठीक है। तो फिर उसकी सैलरी फिर से आठ परसेंट घटा दी। तो सुनो, यहाँ पे बच्चे बहुत गलती करते हैं कि अगर सौ सैलरी रही होगी तो आठ परसेंट बढ़ा के एक सौ आठ हो गई, फिर आठ परसेंट घटा दिया, तो बहुत सारे बच्चे सोचेंगे भाई आठ परसेंट बढ़ाया और आठ परसेंट घटाया तो बढ़ा घटा तो कुछ नहीं, हाथ में तो कुछ नहीं आया, यानी कि सौ का सौ ही रह गया, और यहीं पे मात खा जाते हो, यहीं गलती कर जाते हो। देखो सुनो, जैसे सौ रहा होगा तो सौ पे आठ परसेंट बढ़ा के एक सौ आठ हुआ है ना। अब जब आठ परसेंट घटा रहा है तो वो सौ पे आठ परसेंट नहीं घटा रहा है, वो घटा रहा है एक सौ आठ। देखो सौ से बढ़ के एक सौ आठ ऑलरेडी हो चुका है, अब इस एक सौ आठ पे वो आठ परसेंट घटा रहा है, तो इसमें कैलकुलेशन में अंतर आ जाता है। यानी कि एक सौ आठ परसेंट जब घटाओगे ना, एक सौ आठ का जब आठ परसेंट निकालोगे तो आठ से ज्यादा आएगा, यानी कि वैल्यू सौ से कम आने वाली है। देखो तो ऐसे सवालों में हम लोग क्या करते हैं, जब भी कोई चीज x परसेंट बढ़ती है एंड वापस x परसेंट कम हो जाती है, तो हमेशा एक बात याद रखना मेरे बच्चे, क्या करना है आपको, हमेशा कमी होती है, हमेशा कमी होती है, ऑलवेज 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 याद रखना इसको, इस वर्ड को याद रखना कि हमेशा कमी होती है। ऐसा कभी नहीं हो सकता कि वृद्धि हो जाए, हमेशा कमी ही होती है, ठीक है। तो हमेशा कमी ही होती है, ये बात याद रखना। कितनी कमी होती है गुरुजी ये भी बता दो लगे हाथ, अगर ये आपने बता दिया है तो लो जी मुन्ना ये भी सुन लो। तो कमी होती है हमेशा कितना, एक्स स्क्वायर बटे सौ प्रतिशत की कमी होती है। कितनी, एक्स स्क्वायर बटे सौ प्रतिशत की कमी होती है। अब एक्स स्क्वायर बटे सौ का मतलब आठ परसेंट की वृद्धि और आठ परसेंट की कमी हो गई, हो रही है ना, तो एक्स की वैल्यू तो यहाँ पे आठ है ना बेटा, है ना। तो कमी जो होगी, जो कमी होगी वो एक्स स्क्वायर बटे सौ, यानी कि आठ का स्क्वायर बटे सौ परसेंट की कमी हो गई। आठ का स्क्वायर कहने का मतलब चौसठ हो गया, तो चौसठ बटा सौ परसेंट की कमी हो गई, है ना। तो देखो कितने की कमी हो रही है, पैंतालीस हजार उसका वेतन है, तो पैंतालीस हजार में, पैंतालीस हजार में चौसठ बटा सौ परसेंट की कमी हुई। देखो गलती यहां पे कर देते हो तुम लोग कि चौसठ बटा सौ से गुना कर देते हो, लेकिन चौसठ बटा सौ परसेंट है और परसेंट की वैल्यू वन बाई हंड्रेड होती है। कितनी होती है, वन बाई हंड्रेड होती है। तो इंटू वन बाई हंड्रेड भी तो करना है, इतने की कमी हो रही है। अब देखो मुन्ना यहां से डबल जीरो से डबल जीरो तो गया, और बाकी क्या क्या बच रहा है उसको भी भगा देते हैं, है ना, कोई जरूरत नहीं है यार, कोई जरूरत नहीं है। देखो तो यहां से हमने एक काम किया, जीरो से जीरो उड़ा दिया, है ना, तो दो पंजे दस, बत्तीस दूना चौसठ, पांच से काटेंगे तो पांच नवा पैंतालीस हो गया। अब बचा कौन कौन, नौ गुणे बत्तीस, तो बत्तीस गुणे नौ, बत्तीस गुणे नौ, देखो नौ दूना अट्ठारह हासिल एक, नौ थ्री सत्ताईस एक अट्ठासी अट्ठाईस, यानी कि दो सौ अट्ठासी की कमी आ गई। कितनी की कमी आ गई, दो सौ अट्ठासी की कमी आ गई। सिंपल क्वेश्चन है, समझ में आई बात? अरे बोलो ना, बात समझ में आई? इजी सा क्वेश्चन है बेटा, इसमें क्या ही बहुत ज्यादा रॉकेट साइंस कुछ नहीं है। तो दो सौ अट्ठासी की कमी आ गई, हमारा आंसर है ए ऑप्शन। ठीक है, वृद्धि भी दिया हुआ है, यानी कि इंक्रीमेंट, इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे सुनो, लेकिन इंक्रीमेंट तो हो नहीं रहा है, कमी हो रही है, तो हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन देखो, ये रहा अगला क्वेश्चन, इसका सभी लोग बताओगे बेटा आप, इस क्वेश्चन के ऑप्शन में शायद आपको गलती मिले, देख लो एक बार सॉल्व करो और बताओ मुझे, एक बार सॉल्व करके जरा बताओ। कह रहा है कि किसी वर्ग की प्रत्येक भुजा चार दशमलव पांच गुनी कर दी गई, कितनी, चार दशमलव पांच गुनी कर दी गई, तो परिमाप में कितने प्रतिशत की वृद्धि या कमी होगी? देखो सुनो, एक बात समझो यहां पे कि परिमाप वर्ग की प्रत्येक भुजा चार दशमलव पांच गुनी कर दी गई है, है ना। तो एक स्क्वायर मानते हैं हम लोग, एक स्क्वायर मानते हैं, एक स्क्वायर मानते हैं कुछ ऐसा, ठीक है, ये हमारा स्क्वायर हुआ। कह रहा है मान लो अगर यार इसकी पहले बारी में इसकी भुजा अगर एक मीटर रही हो, इसकी साइड अगर एक मीटर रही हो, तो अभी क्या हम लोग कर रहे हैं, अभी इसकी साइड में 4.5 टाइम्स कर दे रहे हैं, मतलब इसकी भुजा 4.5 गुना हम लोग कर दे रहे हैं। मतलब अगर पहले एक मीटर था तो अब हमने इसका साइज जो है बढ़ा दिया और इसकी प्रत्येक भुजा का जो साइज है वो हमने कर दिया 4.5 मीटर कर दिया, उतना गुना हो गया, एक मीटर से 4.5 मीटर हो गया, है कि नहीं। चलो, तो वृद्धि कितने की हुई, एक मीटर से बढ़कर के हो गया 4.5 मीटर। तो क्या मैं बोल सकता हूं कि 3.5 मीटर बढ़ा, ये बढ़ाना 3.5 मीटर। चलो ठीक है, इसकी बात अभी नहीं करते। हमसे क्या कह रहा है कि पेरीमीटर में कितने परसेंट की वृद्धि हुई। तो अगर मैं पहले इसका परिमाप निकालूं तो पेरीमीटर बराबर मैं जानता हूं कि 4 इंटू ए मतलब साइड, यानी कि 4 इंटू वन बराबर 4। तो अभी का जो पेरीमीटर है this is equal to 4। बाद का पेरीमीटर निकालते हैं तो बाद बाद की साइड तो इतनी हो गई ना, तो पेरीमीटर बराबर क्या होगा बोलो बेटा, 4 इंटू फोर पॉइंट फाइव, क्योंकि चार गुणे भुजा और भुजा चार दशमलव पांच है, तो चार चौके सोलह दो अट्ठारह, तो ये हो गया perimeter is equal to eighteen. देखो बेटा, पहले जो पेरीमीटर था, पहले परिमाप था चार था, अभी परिमाप अट्ठारह हो गया, हो गया कि नहीं हो गया बोलो। पहले जो परिमाप था वो चार था, अभी परिमाप अट्ठारह हो गया, तो बढ़ा कितना, चार से बढ़ के अट्ठारह हुआ, यानी कि चौदह बढ़ा।
क्या हुआ बेटा? चौदह ये बढ़ रहा है। अब जब चौदह बढ़ रहा है, बात सुनना ध्यान से सुनना, जब ये चौदह बढ़ रहा है, सुनो, जब ये चौदह बढ़ रहा है तो क्या मैं बोल सकता हूं, क्या मैं ये कह सकता हूं, ध्यान से सुनो, क्या मैं ये कह सकता हूं कि चौदह बटे चार गुणे सौ परसेंट की वृद्धि हुई, परसेंटेज इंक्रीमेंट, परसेंट कितना बढ़ा, तो चौदह बढ़ा, कितने में बढ़ा, चार में बढ़ा, और गुणे सौ कर देंगे, गुणे सौ कर देंगे परसेंट निकालने के लिए। तो पच्चीस चौका सौ, पच्चीस गुणे चौदह देखते हैं, तो पच्चीस चौका सौ, देखो ये सबसे पहले तो पच्चीस हो गया, अब पच्चीस चौका सौ हासिल दस, पच्चीस से कम पच्चीस दस पैंतीस, तो तीन सौ पचास परसेंट ये वृद्धि हुई। तो यहाँ पे देखो मैंने आपसे सबसे पहले ही बोला कि ऑप्शन में शायद आपको कुछ गलती दिखे, दिखी गलती कि कमी तो नहीं हो रही है जी, वृद्धि ही हो रही है, बढ़ो बढ़ोतरी हो रही है, बढ़त ही देखने को मिल रही है हमें। तो 350 परसेंट की वृद्धि होगी, कमी की जगह पे आप लोग इंक्रीमेंट वृद्धि लिख लेना, वृद्धि है ना, तो ऑप्शन नंबर सी हमारा सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 15 देखो। एक परीक्षा में 2800 परीक्षार्थी बैठे, जिसमें से 2340 उत्तीर्ण हुए, अनुत्तीर्ण होने वाले परीक्षार्थियों का प्रतिशत ज्ञात कीजिए। 2800 candidates appeared in an examination in which 2380 passed, find the percentage of failed student। कह रहा है कि एक परीक्षा में 2800 लोग परीक्षा देने बैठे। बेटा ध्यान से सुनो कि अगर 2800 परीक्षा देने बैठे, उसमें से 2380 जो थे, 2380 वो हो गए पास, ठीक है, तो फेल कितने हुए? 2800 में से 2380 आपको घटा देना है, 2800 में से 2380 आपको घटा देना है, यानी कि 420 लोग जो थे वो फेल हो गए, 420 लोग फेल हो गए। कह रहा कि कितने परसेंट फेल हुए ये बताओ भाई, कितने परसेंट फेल हुए? तो कितने परसेंट फेल हुए, परसेंटेज फेलियर का अगर हम लोग बात करें, परसेंटेज फेल, तो कितने परसेंट फेल हुए? 420 फेल हुए, तो 420 को ऊपर रखो, कितने में? 2800 कुल थे, टोटल कितने थे? 2800 थे, तो टोटल 2800 हमने लिखा, परसेंट निकालने के लिए 100 से गुना कर दिया। बहुत ही आसान क्वेश्चन मास्टर, जीरो से जीरो काट दिया, सात चौके अट्ठाईस, सात छह के बयालीस साठ, चार से भाग दोगे तो पंद्रह चौके साठ, यानी कि पंद्रह परसेंट लोग क्या हो गए? फेल हो गए। पंद्रह परसेंट लोग क्या हो गए बेटा? फेल हो गए। आगे बढ़े, चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। एंड क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन जो है ये आपके स्क्रीन पे है, देखो सभी लोग सॉल्व करने की कोशिश करो। कह रहा है कि एक विद्यार्थी एक टेस्ट में 35 अंक प्राप्त करता है, कितना? 35 नंबर, और दूसरे टेस्ट में 42 अंक प्राप्त करता है। उसने दूसरे टेस्ट में पहले से कितने प्रतिशत अंक अधिक प्राप्त हुए? और student gets 35 marks in one test and 42 marks in another, what percentage of marks did he get more than the first in the second test? कह रहा है कि भाई पहले टेस्ट में अगर पहला टेस्ट उसका हो रहा है तो उसमें इसको मिले 35 नंबर, जो सेकंड टेस्ट हो रहा है, जो उसका दूसरा टेस्ट हो रहा है, उसमें इसको मिल रहे हैं कितना बेटा, बयालीस नंबर। कितने ज्यादा मिले जरा देखो तो, पैंतीस यानी कि सात नंबर ज्यादा मिले, सात नंबर ज्यादा इस पैंतीस में है ना, तो पैंतीस को हम लोग नीचे रखेंगे और सात नंबर ज्यादा मिले तो सात को ऊपर रखेंगे। कितने में ज्यादा, पैंतीस में ज्यादा, तो पैंतीस को हमने नीचे रखा। सौ से गुणा करने, सौ परसेंटेज निकालने के लिए सौ से हमने मल्टीप्लाई कर दिया। देखो कोई तो जा रहा है, सात पंजे पैंतीस और पांच से हमने काटा तो बीस पंजे सौ, यानी कि ट्वेंटी परसेंट। कितना, ट्वेंटी परसेंट जो है ज्यादा नंबर इसको मिले, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन देखो तो इस तरह से हमने लगभग लगभग आधा पड़ाव पूरा कर लिया है, आधी यात्रा हमने इस वीडियो की पार कर ली है। तो आपको क्या करना है, लास्ट तक तो देखना ही है, देखना है कि नहीं, तो वही जोश अभी तक बनाए रखो, एनर्जी बनाए रखो अपने अंदर, क्योंकि पूरा वीडियो आपको देखना है, सारे के सारे सभी क्वेश्चन, सभी क्वेश्चन बेटा आपको हल करने हैं, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखो, ये रहा क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। कह रहा है कि एक संगठन में दस हजार आठ सौ कर्मचारी हैं, इनमें से पैंतीस परसेंट कर्मचारियों ने पदोन्नति प्राप्त की, तो कुल कितने कर्मचारी पदोन्नत नहीं हुए। देखो कह रहा है कि एक संगठन में दस हजार आठ सौ कर्मचारी हैं, तो दस हजार आठ सौ लोग टोटल है, ठीक है, ये है टोटल, ये है आम जिंदगी, क्या है, <laughs> ये है टोटल कर्मचारी, ठीक है। कह रहा है इसमें से पैंतीस परसेंट ने पदोन्नति प्राप्त कर लिया, प्रमोशन हो गया, प्रमोशन हो गया है ना, तो पैंतीस परसेंट का प्रमोशन हो गया। अच्छा सुनो, कुल मिलाकर के तो हंड्रेड परसेंट होते हैं ना, इसमें से पैंतीस परसेंट अगर प्रमोशन मिल गया इनको, तो क्या मैं कह सकता हूं कि पैंसठ परसेंट का प्रमोशन नहीं हुआ, पैंसठ परसेंट का प्रमोशन नहीं हुआ है ना, पैंतीस परसेंट का प्रमोशन हो गया है, तो पैंसठ परसेंट का प्रमोशन नहीं हुआ है। हमें यही निकालना है कि कितने परसेंट एम्प्लॉइज का प्रमोशन नहीं हुआ है। तो कितने कर्मचारी पदोन्नत नहीं हुए, कितने कर्मचारी पदोन्नत नहीं हुए, इतने टोटल थे, पैंसठ परसेंट का प्रमोशन नहीं हुआ है, तो दस हजार आठ सौ और गुणे पैंसठ बटे में सौ अगर हम लोग करेंगे तो बेटा देखो बटे में सौ अगर करते हैं तो डबल जीरो से डबल जीरो तो ये खत्म ही हो गया है कि नहीं, डबल जीरो से डबल जीरो ये खत्म हो गया, बाकी पैंसठ गुणे एक सौ आठ अगर हम लोग करें तो कितना आ रहा है हमारा आंसर, कर लेता हूं मैं गुणा, पैंसठ गुणे वन जीरो एट, तो ये आ रहा है seven zero two zero, seven zero two zero. So the answer will be seven zero two zero, option number one A. चलो अगला क्वेश्चन ये देखो, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि किसी चुनाव में एक विजयी उम्मीदवार को दस हजार एक सौ कितना है, नहीं एक लाख, एक लाख ही है ना, हाँ एक लाख एक हजार दो सौ पचास वोट मिले, जो कुल मतदान का पैंतालीस परसेंट है। दूसरे पराजित उम्मीदवार को कुल मतदान का, यहाँ पे का लिखना चाहिए है ना, कुल मतदान का बत्तीस परसेंट, कुल मतदान का बत्तीस परसेंट वोट मिले, के बत्तीस परसेंट वोट मिले, तो दूसरे पराजित उम्मीदवार को कुल कितने वोट मिले। कह रहा है in an election a winning candidate got one lakh one thousand two fifty votes which is forty five percent of the total voter turnout. If the second defeated candidate got thirty two percent of the total vote of the total vote total vote Then how many votes did the second defeated candidate get. देखो यहाँ पे सिंपल आपको दिमाग ये लगाना है कि सबसे पहले हमें ये ज्ञात करना है, पता करना है कि कुल वोट कितने पड़े थे, कुल वोट कितने पड़े थे। कह रहा है कि भाई दो कैंडिडेट का हमें पता है, कैंडिडेट ए कैंडिडेट बी और सी डी ई एफ ये छुटपुटिये कैंडिडेट है जिनको वोट वोट जनता देती नहीं है, जिनको वोट वगैरह जनता देती नहीं है। जो भी कैंडिडेट है जिनमें टक्कर है वो यही दोनों हैं, जिसमें से एक को तो 45% मिला और दूसरे को 32% मिला। हाँ जी, दूसरे को 32% मिला। कह रहा है कि जो विजयी उम्मीदवार है ना उसको टोटल ये जो 45% मिला तो उसको वोट कितना मिला, 1,01,250 इतना वोट मिला, यानी इस 45% की वैल्यू है इतनी। आ रही बात समझ में? गुरुजी का जंतर याद करो बेटा, गुरुजी का जंतर। इस 45% की वैल्यू है इतनी, तो 32% की वैल्यू निकालनी है। कह रहा है पराजित उम्मीदवार को कितने वोट मिले ना, 32% की वैल्यू निकालनी है। बेटा 45 की वैल्यू दी हुई है तो उसको नीचे रखेंगे, 32 की वैल्यू निकालनी है तो उसको ऊपर रखेंगे, और 45 की वैल्यू क्या मैं कह सकता हूं इतनी है, हाँ जी इतनी है, तो 101250 इतनी इसकी वैल्यू है, इतनी इसकी वैल्यू है। देखो गुणे कर देंगे ना, यहाँ पे गुणा कर देंगे, तो अगर मैं गुणा करता हूं, अगर मैं गुणा करता हूं तो देखो कितना आ रहा है, ये 45 से कटेगा क्या, कटना तो चाहिए वैसे यार, मेरे ख्याल से कटना तो चाहिए, कटना तो चाहिए। तो 45 दूना 90 हो गया, 90 11 112, तो 45 दूना 90 और फिर 22 225 हो गया, 4 25 20 5 25 25, यस कट तो जा रहा है, जीरो यहाँ पे हो गया। 32 गुणे 2250 तो कितना होगा, गुणा ही कर लेते हैं, क्या इतना टाइम वेस्ट करना है ना, गुणा कर लेते हैं सिंपल। तो 32 गुणे बाईस पचास, बाईस पचास गुणे बत्तीस बराबर बहत्तर हजार, यानी कि 72,000 was the value of 32%, यानी कि जो उम्मीदवार हारा उसको भी कितने वोट मिले थे, बहत्तर हजार वोट उसको मिले थे। ऑप्शन नंबर क्या होगा हमारा, option number A will be the correct answer. यही तो पूछ रहा है ना कि जो उम्मीदवार हारा दूसरे पराजित उम्मीदवार को कितने वोट मिले, तो वो टोटल था बहत्तर हजार। ऑप्शन ए हमारा सही ऑप्शन हो गया। बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चलो बेटा अगला क्वेश्चन ये देखो, करो इसको सभी लोग करने की कोशिश करो बेटा, सब लोग, सब लोग, सभी के सभी इसको करो, कम ऑन जल्दी।
कह रहा है कि किसी नगर की जनसंख्या कितनी है, दो लाख है, जिसमें से एक लाख बीस हजार पुरुष हैं, पचास परसेंट प्रतिशत जनसंख्या, अच्छा पचास परसेंट लिखा हुआ है तो प्रतिशत लिखने की क्या जरूरत है, पचास परसेंट यहाँ पे प्रतिशत को काट दो, पचास प्रतिशत जनसंख्या साक्षर है। यदि चालीस परसेंट पुरुष साक्षर हो तो साक्षर महिलाओं की संख्या होगी। सुनो मैं आपको बता रहा हूं, यहाँ पे समझाता हूं। सबसे पहले ये समझो कि किसी शहर की जनसंख्या वो जनसंख्या वो दो लाख है, ठीक है, तो टोटल जो है, टोटल उसमें कितने हैं, दो लाख हैं, टोटल दो लाख हैं, जिसमें से एक लाख बीस हजार पुरुष हैं, यानी कि मेल हैं भाई, तो एक लाख बीस हजार जो है वो तो पुरुष हैं, तो महिलाएं कितनी हो गई, क्या मैं कह सकता हूं कि अस्सी हजार महिलाएं हो जाएंगी? अरे टोटल मिला करके तो ये होना चाहिए ना। तो जो पुरुष हैं ये तो पुरुष हो गए, कौन हो गए, ये पुरुष हो गए, तो ये तो महिलाएं हो जाएंगी ना, अस्सी हजार जो है महिलाएं हो गई, ठीक है, इतनी बात समझ में आ रही है। कह रहा है कि 50 प्रतिशत जनसंख्या साक्षर है, इसमें से कुल मिलाकर के 50 परसेंट जनसंख्या जो है साक्षर है। अब बात सुनो, और आगे ये कह रहा है कि 40 परसेंट पुरुष साक्षर हैं, यानी कि जो पुरुष हैं इतने, इसका 40 परसेंट साक्षर हैं। साक्षर मतलब पढ़े लिखे हैं, अरे तुम्हारी तरह होशियार बच्चे हैं, <laughs> बच्चे नहीं आदमी लोग हैं, है ना, तो होशियार है तुम्हारी तरह। तो साक्षर कितने हैं, पढ़े लिखे कितने हैं? पुरुष कह रहा है, पुरुष कह रहा है कि पुरुष 40 परसेंट पढ़े लिखे हैं, तो एक लाख बीस हजार पुरुष हैं जिसका 40 परसेंट पढ़े लिखे हैं, तो चालीस बटे सौ कर देंगे हम लोग, चालीस परसेंट पढ़े लिखे हैं ना, तो चालीस बटे सौ कर देंगे। अब देखो चालीस बटे सौ करेंगे तो डबल जीरो से डबल जीरो हो गया, बारह चौके अड़तालीस, यानी कि अड़तालीस हजार लोग पढ़े लिखे हैं, अड़तालीस हजार पुरुष जो है ये पढ़े लिखे हैं बेटा, कितने, अड़तालीस हजार पुरुष पढ़े लिखे हैं। अब अगर अड़तालीस हजार पुरुष पढ़े लिखे हैं तो एक बात और समझो, कह रहा है कि कुल जनसंख्या का पचास परसेंट जनसंख्या साक्षर है, यानी कि कुल जनसंख्या दो लाख है। कितना बेटा, कुल जनसंख्या है हमारी दो लाख, तो इसमें कुल जनसंख्या की अगर मैं बात करूं तो कुल जनसंख्या की साक्षर जनसंख्या कितनी है, जितने लोग पढ़े लिखे हैं, दो लाख का पचास परसेंट, दो लाख का पचास परसेंट लोग पढ़े लिखे हैं, साक्षर हैं, तो दो लाख का पचास परसेंट निकालेंगे तो पचास परसेंट मतलब आधा होता है ना, तो दो लाख का पचास परसेंट मतलब एक लाख लोग पढ़े लिखे हैं, एक लाख लोग पढ़े लिखे हैं, है ना जी, एक लाख लोग कितने हैं, पढ़े लिखे हैं जी, एक लाख लोग पढ़े लिखे हैं। अब जरा बात ध्यान से सुनो, महिलाएं जो हैं सिर्फ और सिर्फ अस्सी हजार हैं, लेकिन एक लाख लोग टोटल जनसंख्या पढ़ी लिखी है अगर, जिसमें से अड़तालीस हजार पुरुष पढ़े लिखे हुए हैं, पढ़े लिखे टोटल एक लाख हैं, जिसमें से अड़तालीस हजार पुरुष पढ़े लिखे हुए हैं, तो अगर मैं माइनस अड़तालीस हजार कर दूं, माइनस अड़तालीस हजार, तो क्या मैं बोल सकता हूं कि बावन हजार महिलाएं जो हैं पढ़ी लिखी हैं, बावन हजार महिलाएं जो हैं वो साक्षर हैं, पढ़ी लिखी हैं। यहां पे देखो क्या कमाल का कंपटीशन है कि महिलाएं संख्या में तो कम है, दो लाख में से सिर्फ अस्सी हजार महिलाएं हैं, बाकी सभी पुरुष का दबदबा है, लेकिन पढ़ने लिखने में देखो महिलाएं बहुत आगे हैं।
बावन हजार साक्षर है। खूब मेहनती है ना, बावन हजार महिलाएं जो है साक्षर हैं, यानी कि सिर्फ अड़तालीस हजार पुरुष साक्षर हैं और बावन हजार महिलाएं पढ़ी लिखी हुई हैं। हमारा ऑप्शन होगा then the number of literate females, literate female पढ़ी लिखी महिलाएं बावन हजार हैं। ऑप्शन नंबर हमारा बी सही होगा, बावन हजार महिलाएं साक्षर। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखो अगला क्वेश्चन, तो बच्चों ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। क्या कह रहा है देखो कि दो संख्याएं एक तीसरी संख्या से 80% तथा 50% कम है। कह रहा है कि दो संख्याएं एक तीसरी संख्या से 80% और 50% कम है, है ना। उसके बाद आगे कह रहा है पहली संख्या में कितने परसेंट की वृद्धि की जानी चाहिए ताकि वह दूसरी संख्या के बराबर हो जाए। Two numbers are 80% and 50% less than a third number. By what percent should the first number be increased so that it becomes equal to the second number? देखो बेटा यहाँ पे ना हमारे पास तीन नंबर्स दिए हुए हैं, कितने टोटल तीन नंबर्स। कह रहा है दो संख्याएं तीसरी संख्या से 80% और 50% कम है। तो एक बात समझो कि तुलना किससे कर रहा है, थर्ड नंबर से, कि उस तीस संख्या से जो अपनी ये दो संख्या है ना वो 50% और 80% कम है, यही तो कह रहा है ना, है ना। तो वो तीसरी संख्या कौन सी है, देखो उस तीसरी संख्या को सबसे पहले ये जो तीसरी संख्या कह रहा है ना थर्ड नंबर, एक मिनट अरे कितना बड़ा हो गया, ये जो तीसरी संख्या कह रहा है ना बेटा थर्ड नंबर, ये तीसरी, ओहो रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, थोड़ा और छोड़ा करता हूं मैं। तो ये जो तीसरी संख्या है इसको हमने माना कि ये तीसरी संख्या 100 है। क्या मानेंगे हम, तीसरी संख्या हम 100 मान लेंगे। अब जब हमने तीसरी संख्या 100 मान लिया तो मान के चलो ना कि पहली संख्या ए है और दूसरी संख्या बी है और तीसरी संख्या को हमने ऑलरेडी 100 मान रखा है। अब कह रहा है एक संख्या, पहली संख्या इस संख्या से 80% कम है, तो लो जी हमने ये लिख दिया कि भाई ये संख्या तो 80% कम है, कितनी परसेंट कम, 80% कम है, और एक संख्या जो है वो 50% कम है, तो बी वाली संख्या को हमने माना कि ये 50% कम है, लेस है, है ना। इतना, इतनी बात क्लियर है। अब अगर ए 100 से 80% कम है तो क्या मैं बोल सकता हूं कि जो ए संख्या है वो 20 होगी, क्योंकि 100 का 80% कम 20 ही तो होगा। बी जो है 100 से 50% कम है तो बी जो हमारी संख्या होगी वो 50 हो जाएगी। अब देखो अब फंडा क्लियर हो रहा है धीरे धीरे। ए को हमने, तीसरी संख्या को हमने 100 मान लिया है तो ए हमारा यहां पे निकल के आ रहा है 20 और बी निकल के आ रहा है 50, तीनों संख्याएं क्लियर है। आगे क्वेश्चन में ये कह रहा है कि पहली संख्या में कितने परसेंट की वृद्धि की जाए कि वह दूसरी संख्या के बराबर हो जाए। देखो पहली संख्या ए हमने माना, दूसरी संख्या बी माना है, इसमें अगर हम लोग कुछ बढ़ा दें तो वो बी के बराबर हो जाएगा। इतनी बात तो समझ में आ रही है? हाँ जी मास्टर ये तो समझ में आ रही है। तो कितना बढ़ा दें भाई, 20 में अगर हम लोग 30 बढ़ा दें तो वो 50 के बराबर हो जाएगा। अच्छा जब हम 20 में 30 बढ़ा रहे हैं तो वृद्धि कितने प्रतिशत की है, कितने परसेंट की वृद्धि है, वो हमें देखना है। तो 20 जो है ना, 20 तो हमारी मूल संख्या है, मेन नंबर है हमारा, इसमें जो है 30 की हम लोग बढ़ोतरी कर रहे हैं, 30 की वृद्धि कर रहे हैं। तो 30 की वृद्धि कर रहे हैं कितने में, तो 20 में 30 की वृद्धि कर रहे हैं परसेंट निकालने के लिए। मास्टर हमें पता है कि 100 से गुणा करना होता है, 100 से गुणा करना होता है। तो यहाँ पे देखो 20 पंजे तो 100 हो गया, 30 तीन पच्चे 15, यानी कि 150% का इंक्रीमेंट हमें करना होगा। का इंक्रीमेंट यानी कि हमें वृद्धि करनी होगी कितने परसेंट की, 150% की। क्लियर है बात? 150% की वृद्धि अगर हम इस वाले नंबर में कर दें तो हमारा दूसरा वाला नंबर मिल जाएगा। तो इस प्रकार के क्वेश्चंस को ऐसे ही करते हैं, बहुत ही इजी वे में हम लोग सॉल्व करते हुए चल ही रहे हैं। Let us move to the next question, question number 21 देखो। एक विद्यार्थी अपने दो प्रश्न पत्रों में क्रमशः 75% तथा 80% अंक प्राप्त करता है। यदि प्रश्न पत्रों के कुल अंक 100 क्रमशः 120 तथा 180 हो तो उस विद्यार्थी का कुल प्रतिशत ज्ञात कीजिए। Student gets 75% and 80% marks respectively in his two papers. If the total marks of the question paper are 120 and 180 respectively, then find the overall percentage of that student. दो, दो पेपर देता है वो, दो एग्जाम देता है। मान लो भाई कुछ भी मान लो, एक मैथ मान लो एक दिया, मैथ्स उसने दिया, एक मान लो मान लो इंग्लिश का दिया। मैथ का पेपर उसका था कह रहे 120 नंबर का, और अंग्रेजी का पेपर मान लो 180 नंबर का। तो 120 मैथ हो गया, इंग्लिश 180 हो गया। कह रहा है कि दो प्रश्न पत्रों में क्रमशः 75% और 80% अंक प्राप्त करता है, यानी कि जो मैथ्स का उसने पेपर दिया उसमें इसको मिले बेटा 75% नंबर और इसमें इसको मिले 80% नंबर। कितने? 80% नंबर। तो 120 का 75% कितना होगा? 120 गुणे 75% मतलब 100 से भाग देंगे, है ना। तो बहुत इजी सा है, देखो तुम ना कि 25 चौके 100 और 25 तिया 75, 4 से काटेंगे तो 4 तिया 12, 30 गुणे 3 बराबर ये 90 नंबर मिल रहा है इसको। किसमें? 90 नंबर इसको मिल रहा है मैथमेटिक्स में। अगर हम लोग सिमिलरली इसका भी कैलकुलेट करें तो 18 का 80%, सॉरी 180 का 80%, तो ये बराबर हो जाएगा 180 गुणे 80 और बटे में 100, बटे में 100। Now see here कि 0 से 0 गया, 0 से 0 गया, अठारह बटे एक सौ चौवालीस नंबर, यानी कि 144 नंबर उसको मिल रहे हैं किसमें बेटा? अंग्रेजी में, इंग्लिश में मिल रहे हैं 144 नंबर। अगर मैं कुल नंबर जोड़ूं तो 90 ये और 144 ये, कुल जोड़ करके मेरे पास कितने नंबर आ रहे हैं देखो तो 144 और प्लस 90, तो क्या मैं कह सकता हूं कि 234 बराबर जो 234 नंबर है ये हमारा टोटल है, 234 हमारा टोटल नंबर है। हाँ जी बिल्कुल बात सही है कि 234 टोटल नंबर है। टोटल नंबर जितने नंबर जितने अंक उसको मिले, जितने मार्क्स उसको मिले, that is the total number gain by the student. लेकिन कुल प्राप्तांक कितने थे, मैक्सिमम कितना नंबर पाया जा सकता था, तो वो है 120 नंबर का पेपर तो मैथ का था, 180 नंबर का पेपर इसका था, तो दोनों को अगर हम लोग जोड़ लें तो हमें क्या मिलेगा बेटा, दोनों को जोड़ने पर हमें मिलेगा 180 और 120, इन दोनों को मिला करके हम देख रहे हैं कि यहाँ पे मिल रहा है ये 300 नंबर। तो टोटल पेपर 300 नंबर का था जिसमें से टोटल उसको मिले 234 नंबर। तो कितने परसेंट मार्क टोटल मिले, परसेंटेज मार्क्स टोटल है ना, तो परसेंटेज मार्क्स जो मिले 234 नंबर मिले तो 234 को हमने ऊपर रखा, कितने नंबरों में से, तो 300 नंबरों में से, तो 300 को हमने नीचे रखा, गुणे 100 करने कर दिया हमने परसेंटेज निकालने के लिए। ना हो आंसर आ रहा है मास्टर, देखो तो डबल जीरो से डबल जीरो उड़ा दिया हमने, तीन सते इक्कीस, तीन सते इक्कीस, दो चौबीस, तीन बटे चौबीस, यानी कि 78% is the total marks, total percentage of marks got by this student, obtained by this student, 78%। Yes, option number B हमारा सही ऑप्शन हो गया। सिंपल है ना। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखो बेटा ये रहा अगला question, this is on your screen. देखो कह रहा है कि यदि किसी संख्या, यदि किसी संख्या 20% के यहां पे होना चाहिए, किसी संख्या के 20% के 3/5 भाग का 1/6 भाग 90 है तो संख्या क्या होगी। मान लो भाई संख्या x है, मान लो हमेशा की तरह, तो संख्या हमने माना x है, x का 20% तो x गुणे बीस बटे सौ, और उसका भी 3/5 भाग तो गुणे 3/5, उसका भी 1/6 भाग तो गुणे 1/6 का कि, कितना है 90 है, तो बराबर 90 कर देंगे। क्या कह रहा है कि किसी संख्या के 20% का 3/5 भाग का 1/6 भाग, तो किसी संख्या x मान लिया का 20% का 3/5 भाग का 1/6 भाग 90 है, तो बराबर 90 हमने कर दिया है। सिंपल है, ठीक है। देखो बेटा हमने बहुत ही सिंपल इस क्वेश्चन को कर दिया है। तीन दूना ये छह हो गया, बीस पंजे ये सौ हो गया, तो ऊपर तो x बचा और नीचे बचा पांच पचे पच्चीस दूना पचास बचा, ठीक है, बराबर 90 हो गया। Now the value of x will be, the value of x, x बराबर इस 50 को हम लोग इधर मल्टीप्लाई कर देंगे तो 90 और गुणे 50, नौ नौ पचे पैंतालीस सौ, ये हो जा रहा है हमारा करेक्ट आंसर। क्या बेटा, 4500 is the, 4500 is the correct answer. Now अब ये हमारा 4500 करेक्ट आंसर हो गया है ना। इजी सा क्वेश्चन था कि वो संख्या कौन सी है, 4500 हमारी वो संख्या है, क्योंकि उस संख्या का 20% का 3/5 का 1/6 भाग 90 है, तो 45% यानी कि पैंतालीस सौ, सॉरी पचास, पैंतालीस परसेंट नहीं, मतलब 50 गुणे नब्बे यहाँ हमने किया तो 4500 ये आंसर आ गया। सिंपल इस एक्सप्रेशन को हमें सॉल्व करना था, बिल्कुल पिद्दी सा क्वेश्चन था। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। Question number 23 is here on your screen. देखो तो आप सभी क्वेश्चन नंबर 23, डीजल के भाव में 25% की वृद्धि होती है तो उपभोग में कितने परसेंट की कमी लाई जाए कि कुल व्यय अपरिवर्तित रहे। Uh, if the price of diesel is increased by 25%, then by what percentage the consumption should be decreased so that the total expenditure remains, uh, remains unchanged? देखो जाना पहचाना क्वेश्चन लग रहा है, प्रैक्टिकल क्वेश्चन लग रहा है। डीजल के भाव में भैया बढ़ोतरी हो गई, कितने परसेंट की, 25% की वृद्धि हो गई। तो इस प्रकार का जब क्वेश्चन आए कि भाई किसी, किसी भी चीज में इतने परसेंट की वृद्धि हो गई और हमें कंजम्पशन कितना कम करना चाहिए ताकि हमारा जो व्यय है, खर्चा है ना बढ़े। समझाता हूं, जैसे कि मान लो पहले तुम 100 ग्राम चीनी लेके आते थे, दस रुपए की चीनी मान लो मिल जाती थी, मान लो, है ना, मान लो कि सौ ग्राम चीनी दस रुपए मिल जाती थी। और अभी जब तुम सौ ग्राम लेने गए तो दुकानदार ने बोला सुनो अब तुम्हें सौ ग्राम चीनी दस की नहीं मिलेगी, अब तो हम तुमको बारह रुपए का देंगे, अब तुम्हारे पास है दस ही रुपए। तो तुमने सोचा, तुमने दिमाग लगाया कि भाई मैं मुझे तो दस ही रुपए की चीनी लेनी है, पहले मैं सौ ग्राम लाता था, भैया दस ही का दे दो, जितना भी देना हो मर्जी दे दो। तो उसने बोला भाई अब तो चीनी का दाम बढ़ गया है, तो पहले दस रुपए में तुमको जो सौ ग्राम मिलता था अब दस रुपए में कम मिलेगा, मिलेगा कि नहीं? अब दस रुपए में सौ ग्राम से कम मिलेगा। तो क्वेश्चन में यही पूछ रहा है कि भाई कंजम्पशन को जो खर्चा है, जो हम जो हम लोग जो खाते हैं, खपत करते हैं, उसको कितने परसेंट कम कर दिया जाए, सौ से लेकर के कितना कम कर दिया जाए। सौ ग्राम मिलता था तो कितना कम चीनी लोगे ताकि जो हमारा खर्चा है, जितने पैसे हम खर्चे कर रहे हैं वो ना बढ़े। दस रुपए पहले भी देते थे, दस रुपए अब भी देंगे, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन में अपन क्या करते हैं, बहुत सिंपल सा ट्रिक है, गुरुजी का जंतर बेटा याद रखना कि 25% की वृद्धि हो गई ना, तो हमें इसमें ऐसा करना है ना, देखो सिंपल फॉर्मूला लगाना है hundred x upon hundred plus x. अब देखो एक चीज देखो, यहां पे 25% की वृद्धि हुई है तो हमने 100 प्लस एक्स फॉर्मूला लगाया। जब यहां पे कमी होगी ना, जब यहां पे कमी होगी तब तुम फॉर्मूला लगाना hundred x upon hundred minus x. क्या बात समझ में आ रही है बेटा? तो ये फॉर्मूला, कमी मतलब माइनस, वृद्धि मतलब प्लस। तो देखो 100x का मतलब ये हो गया कि 100 इंटू एक्स की वैल्यू है, 25% की वृद्धि हो रही है, है कि नहीं? तो 100 इंटू ट्वेंटी फाइव और बटे 100 प्लस एक्स, यानी कि 100 और प्लस 25, 100 और प्लस 25। तो देखो बेटा ये हो गया 2500 तो यहां पे हो गया जी, है ना, और नीचे 100 प्लस 25 तो 125, ये हमारा आंसर आ रहा है। देखो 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 आंसर तो आ रहा है जी, आंसर आ रहा है। सुनो तो 125 दूना 250 यानी कि 20% की कमी हमें खपत में करनी पड़ेगी, 20% की कमी हमें अपने खपत में करनी पड़ेगी, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। सो छह सात क्वेश्चन और बचे हैं, जल्दी जल्दी कर लेंगे, उसके बाद फिर अपन एंजॉय करेंगे। बढ़िया प्रैक्टिस अपनी हो ही रही है और इसी तरीके से, इसी जोश के साथ, इसी पेस में पूरा बढ़िया से प्रैक्टिस आप सभी को करनी है। ट्वेंटी फोर्थ नंबर क्वेश्चन देखो, कोई व्यक्ति अपनी आय का अस्सी परसेंट खर्च करता है, उसकी आय में पचास परसेंट की वृद्धि होती है तो उसके खर्च में पच्चीस परसेंट की वृद्धि होती है, तो उस व्यक्ति की बचत में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई? सुनो सिंपल क्वेश्चन है। कोई व्यक्ति अपनी आय का अस्सी परसेंट खर्च करता है, तो मान लो किसी व्यक्ति की जो इनकम है ना, जो आय है, जो बेटा इनकम है, जो इनकम है, यानी कि अगर मैं हिंदी में लिखूं तो जो उस व्यक्ति की आय है वो मान लो कि सौ रुपए है, ठीक है, अस्सी परसेंट खर्च कर दिया, इस सौ में से खर्चा जो निकाल दिया ना, जो इसने खर्चा कर दिया, खर्च कर दिया, वो खर्चा बराबर अस्सी रुपए खर्चा कर दिया, तो सौ रुपए में से अस्सी रुपए खर्चा कर दिया तो बचा कितना, बचा कितना, बीस रुपए बचा।
इतनी बात क्लियर है, बीस रुपए बचा। अब कह रहा भाई उसकी किस्मत बदल गई, उसकी आय में पचास परसेंट की वृद्धि हो गई। अच्छा, मतलब जहां वो सौ रुपए कमाता था, वृद्धि होने के बाद वो कमा रहा है पचास परसेंट की वृद्धि हुई, तो सौ का पचास परसेंट यानी कि प्लस पचास और हमने जोड़ दिया, यानी कि नया जो इनकम है बेटा, नया जो इनकम है, नया इनकम जो है, जो नया इनकम है वो कितना आ रहा है, एक सौ पचास रुपए आ रहा है। आ रहा है कि नहीं आ रहा है? नया इनकम आ रहा है एक सौ पचास रुपए, पुराना इनकम था सौ रुपए। इतनी बात क्लियर है। और आगे क्या कर रहा है, तो उसके खर्चे में भी पच्चीस परसेंट की वृद्धि हुई। अच्छा, मतलब इनकम बढ़े और खर्चा ना बढ़े, हो सकता है क्या? जैसे पैसे ज्यादा आते हैं तो खर्चा भी ज्यादा होता है, होता है ना। तो अस्सी पहले खर्चा कर रहा था, अस्सी पहले खर्चा कर रहा था, कह रहा है कि पच्चीस परसेंट खर्चे में वृद्धि हो गई, तो अस्सी का पच्चीस परसेंट मतलब पच्चीस बटा सौ, तो ये आएगा पच्चीस चौके सौ, यानी कि बीस रुपए की वृद्धि हो गई खर्चे में इसके। तो पहले ये खर्चा कर रहा था अस्सी रुपया, अभी प्लस बीस इसमें हो गया है ना, प्लस ट्वेंटी। तो नया जो खर्च आया, नया खर्च जो आया, नया खर्च जो आया, नया एक्सपेंडिचर आया, वो आया अस्सी प्लस बीस बराबर सौ। अब बेटा एक चीज ध्यान, ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनना उन्ना कि नया खर्चा हो कि जो नया खर्चा है हमारा वो है हमारा सौ रुपए, और हमारा जो नया इनकम है वो है हमारा एक सौ पचास रुपए। नया इनकम कितना है एक सौ पचास रुपए, और नया खर्चा है हमारा सौ रुपए। तो बच कितना रहा है ये बताओ, what percent did the saving of that person increase. तो अभी कितना बचत हो रहा है, नया जो बचत है हमारा, नया बचत जो होगा, देखो अभी नया कमा रहा है एक सौ पचास रुपए, तो एक सौ पचास और खर्चा कर रहा है सौ रुपए, एक सौ पचास में से सौ घटा दो, यानी कि पचास रुपए हमारी नई नई बचत हो रही है। कितनी? हमारी नहीं, उस व्यक्ति की अभी पचास रुपए बचत हो रही है, है ना, उस व्यक्ति की अभी पचास रुपए बचत हो रही है। अब देखो पहले उसकी बचत हो रही थी बीस रुपए, यहां से देखो दिख रहा है, पहले उसकी बचत हो रही थी बीस रुपए, अभी उसकी बचत हो रही है पचास रुपए। तो बचत में कितनी की बढ़ोतरी हुई बेटा, बढ़ा कितना, बचत में कितनी की बढ़ोतरी हुई, बीस रुपए पहले बच रहा था, पचास रुपए अभी बच रहा है, मतलब प्लस तीस एक्स्ट्रा बच रहा है ना, तीस रुपए एक्स्ट्रा उसका बच रहा है। तो अगर तीस रुपए एक्स्ट्रा बच रहा है, पहले बीस बचता था अभी पचास बच रहा है। सुनो, पहले बीस बचता था अभी पचास बच रहा है, तो कितना ज्यादा बच रहा है, प्लस तीस रुपए एक्स्ट्रा बच रहा है उसका। परसेंटेज बचत निकालने के लिए, परसेंटेज वृद्धि निकालने के लिए कि कितने परसेंट अधिक वृद्धि हो रही है, देखो तीस रुपए की अधिक वृद्धि हो रही है, तो तीस हमने ऊपर रखा, पहले कितना था बीस रुपए, तो बीस को नीचे रखा, सौ से गुणा कर दिया, है ना। यानी मैं बोल सकता हूं यहां से देखो, ये बीस पंजे सौ और तीन पचे पंद्रह, यानी कि एक सौ पचास परसेंट अधिक जो है बचत उसका हो रहा है अभी, यानी कि पहले की तुलना में जहां वो 20 रुपए बचाता था अभी वो 50 रुपए बचा रहा है। तो पहले वो पहले की तुलना में उसने 150% ज्यादा रुपए बचाए, है कि नहीं। तो 150% हमारा सही आंसर होगा कि he is saving 150% more than the previous amount, ठीक है, 150% उसने ज्यादा रुपए बचाए। आगे बढ़े, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर देखो, इजी सा क्वेश्चन है, क्वेश्चन को तोड़ तोड़ के छोटे छोटे पार्ट्स में जब करोगे तो हो जाएगा, इजी सा क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 25 पे। 25 देखो, क्वेश्चन नंबर 25 बेटा, आलोक ने एक मीटर की छड़ी को 1.02 मीटर माप लिया, उसने लंबाई मापने में कितने प्रतिशत की गलती की। अच्छा सुनो, एक मीटर की छड़ी थी, आलोक ने गलती से 1.02 मीटर माप लिया, तो गलती कितने की की? जो उसने मिस्टेक की वो तो कि भाई 1.02 में से आप एक घटा दो, यानी कि 0.02 मीटर की उसने गलती की, ठीक है। छड़ी वास्तव में कितनी थी? एक मीटर की, तो परसेंटेज निकालने के लिए एक को नीचे रखो, गलती की 0.02 की, और परसेंट निकला, निकालने के लिए 100 रुपए की, सॉरी 100 की, 100 का गुना कर दो, तो ये परसेंटेज मिस्टेक निकल जाएगी, परसेंटेज उसकी गलती निकल जाएगी, ठीक है। तो ये हो गया बेटा, देखो आ रहा है 2% की गलती की उसने, कितने परसेंट की? 100 गुने 0.02, तो 2% की उसने गलती की। सिंपल क्वेश्चन हमारा है, ऑप्शन नंबर ए सही हो गया। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 26 देखो, ठीक ठाक क्वेश्चन देखने में लग रहा है, सभी लोग करो बेटा जल्दी से इस क्वेश्चन को, सभी लोग करो, कम ऑन। क्या कह रहा है कि 500 विद्यार्थियों में से 300 हिंदी बोल सकते हैं, 100 विद्यार्थी हिंदी तथा इंग्लिश दोनों बोल सकते हैं तथा शेष विद्यार्थी केवल इंग्लिश बोल सकते हैं। देखो कह रहा है कि 500 में से 300 हिंदी बोल सकते हैं, 100 विद्यार्थी हिंदी इंग्लिश दोनों बोल सकते हैं तथा शेष विद्यार्थी केवल इंग्लिश बोल सकते हैं। कितने प्रतिशत विद्यार्थी इंग्लिश बोल सकते हैं? इस क्वेश्चन को हम लोग वेन डायग्राम से करेंगे। देखो ऐसे लिखे हमने, हमने ऐसे किया भाई, ये ये किसका ग्रुप है? ये हिंदी वालों का ग्रुप है। किसका? ये हिंदी वालों का ग्रुप है। ये किसका ग्रुप है? ये इंग्लिश वालों का ग्रुप है, ठीक है। और ये वाला जो बीच में जो दोनों देखो, इसमें इंग्लिश वाले में भी आ रही हैं और ये हिंदी वाले में भी आ रहे हैं, देखो ये दोनों में आ रहे हैं, यानी कि बताओ बताओ बताओ, ये दोनों में आ रहे हैं, मतलब ये इंग्लिश भी बोल सकते हैं इतने लोग और हिंदी भी बोल सकते हैं। तो ई प्लस एच यानी कि हिंदी भी बोल सकते हैं इंग्लिश भी बोल सकते हैं। कह रहा है कि 500, ये टोटल स्टूडेंट मिलाकर के, टोटल मिलाकर के 500 है, 300 हिंदी बोल सकते हैं। तो भाई ये जो पार्ट है ना, सुनो बेटा, मैं थोड़ा सा आपको यहां रंग वंग के बताता हूं कि एक मिनट रुको रुको रुको, ऐसे करते हैं, ऐसा कुछ करते हैं ताकि ये बढ़ जाए। तो ये जो पार्ट है, ये पार्ट, ये पूरा, ये जो रंगा हुआ पार्ट है आपका, ये लोग क्या बोल सकते हैं, ये लोग ये लोग बेटा हिंदी बोल सकते हैं, है ना। तो जो हिंदी बोल सकते हैं उनकी संख्या कितनी है, हिंदी बोलने वालों की संख्या है 300, तो ये तो है 300, ठीक है। 100 विद्यार्थी हिंदी तथा इंग्लिश दोनों बोल सकते हैं, यानी ये वाला पार्ट जो है वो 100 है, कितना है, 100 है। और तथा शेष विद्यार्थी केवल इंग्लिश बोल सकते हैं। तो जो ये वाले लोग हैं ना, ये वाले लोग, ये ये केवल इंग्लिश बोल सकते हैं। और ये बात समझ में, तो यहां से एक बात ध्यान से सुनो बेटा, 300 विद्यार्थी हिंदी बोल सकते हैं, लेकिन एक बात सुनो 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 सुनो, ये जो 300 विद्यार्थी है ना हिंदी बोलने वाले, वो ये प्लस ये मिला करके हैं, क्योंकि ये वाले जो हैं ध्यान से देखो, ये वाले भी तो हिंदी बोल सकते हैं, इंग्लिश बोलने वो अलग बात है, लेकिन हिंदी तो बोल सकते हैं ना। 100 विद्यार्थी हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों बोल सकते हैं। तो यहाँ पे देखो एक चीज, अगर मैं यहाँ पे तुम्हें दिखाऊं अच्छे से, रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, जरा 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 इसको थोड़ा मैं इधर करता हूँ, 300 नहीं होगा ये, हाँ अब इसको मिटा देते हैं, रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, हाँ तो सुनो बेटा, ये टोटल नंबर होगा, ये 200 होगा, 200 विद्यार्थी केवल और केवल हिंदी बोलेंगे। कैसे बात समझना, ध्यान से समझना कि 200 विद्यार्थी, अगर ये विद्यार्थी 200 विद्यार्थी केवल हिंदी बोले और 100 विद्यार्थी ये लोग हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों बोले, तो हिंदी बोलने वालों की संख्या कितनी है? उनको अंग्रेजी आती है कि नहीं इससे मतलब नहीं है, हिंदी बोलने वालों की संख्या कितनी है। तो भाई ये वाले भी तो हिंदी बोल ले रहे हैं ना, तो 100 तो ये हो गए, 200 ये हो गए, तो 300 टोटल हो गए कि नहीं हो गए? हो गए ना टोटल, ठीक है। तो 200 केवल हिंदी बोलते हैं, 100 लोग जो है हिंदी इंग्लिश दोनों बोल सकते हैं, तो 2 1 300 हो गए। यानी मैं कह सकता हूं कि 200 विद्यार्थी ऐसे हैं जो केवल इंग्लिश बोलते हैं। तो देखो 200 केवल इंग्लिश बोलते हैं, 200 केवल हिंदी बोलते हैं, तो 2 2 400 हो गया, और 100 विद्यार्थी दोनों बोलते हैं तो ये 500 हो गया, तो टोटल 500 हो गए ना, है ना। ठीक ठाक क्वेश्चन है भाई। तो टोटल 500 यहां पे हो रहा है। कह रहा है कि कितने प्रतिशत विद्यार्थी इंग्लिश बोल सकते हैं, कितने प्रतिशत विद्यार्थी इंग्लिश बोल सकते हैं। देखो यहां पे ध्यान रखना कि केवल इंग्लिश की बात नहीं पूछ रहा है, कह रहा है कि कितने प्रतिशत विद्यार्थी इंग्लिश बोल सकते हैं। वो हिंदी बोले तो बोलने दो, केवल केवल इंग्लिश की बात नहीं कर रहा है। तो देखो इंग्लिश तो ये वाले भी बोल सकते हैं ना, ये वाले इंग्लिश हिंदी दोनों बोल सकते हैं, तो इंग्लिश ये भी बोल सकते हैं, इंग्लिश ये भी बोल सकते हैं। तो 100 प्लस 200 यानी कि 300 विद्यार्थी इंग्लिश बोल सकते हैं। कितने? 300 विद्यार्थी इंग्लिश बोल सकते हैं। आ रही है बात समझ में? 300 विद्यार्थी इंग्लिश बोल सकते हैं, ठीक है भाई। तो ये 300 विद्यार्थी इंग्लिश बोल सकते हैं, तो परसेंटेज इंग्लिश वालों का परसेंट कितना है? 300 बोल सकते हैं इंग्लिश, टोटल कितने हैं 500, तो 300 बटे 500 और गुणे 100 कर देंगे बेटा, तो क्या मैं बोल सकता हूं कि ये 60% विद्यार्थी ऐसे हैं, 60% विद्यार्थी ऐसे हैं जो इंग्लिश बोल सकते हैं। हिंदी भी बोल सकते हैं कुछ, लेकिन उससे मतलब नहीं है, हमसे इंग्लिश की बात कर रहा है। तो इतने हार्ड लेवल के वैसे क्वेश्चंस नहीं आते हैं, फिर भी तैयारी एकदम जोरदार होनी चाहिए हमारी, अरे होनी चाहिए कि नहीं, है ना, ताकि एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन हमसे मिस ना हो। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये रहा क्वेश्चन नंबर 27।
क्या कह रहा है कि सार्थक की मासिक आय सत्ताईस हजार है, वह मकान के किराए पर पैंतालीस हजार, शिक्षा पर चौंतीस सौ पचास तथा अन्य वस्तुओं पर छियानवे सौ खर्च करता है। वह अपनी आय कुल कितने प्रतिशत बचत करता है अपनी आय का। देखो सत्ताईस हजार उसकी इनकम है, इनकम कितनी है बेटा, इनकम जो है वो है सत्ताईस हजार, ठीक है। और खर्चा उसका कितना कितना है, देखो पैंतालीस सौ तो मकान के किराए पर खर्चा किया, एजुकेशन पे चौंतीस सौ पचास खर्चा किया और अन्य वस्तुओं पर छियानवे सौ खर्चा किया। तो टोटल खर्चा अगर हम जो हम लोग जोड़ें तो पैंतालीस सौ एक उसने खर्चा किया, चौंतीस सौ पचास उसने एक खर्चा किया और छियानवे सौ उसने एक खर्चा किया। तो हम इस सबको जोड़ लेते हैं, ठीक है जी, जोड़ लो। तो जीरो पाँच पाँच चार नौ छः पंद्रह को पाँच हासिल एक, चार तीन सात एक आठ और नौ आठ सत्रह, यानी कि सत्रह हजार पाँच सौ पचास रुपये उसने टोटल खर्चे किए। अच्छा, इतनी उसकी इनकम थी और उसने खर्चा इतना कर दिया, तो माइनस सत्रह हजार पाँच सौ पचास अगर करोगे तो चार सौ पचास, तो ये हो गया नौ हजार चार सौ पचास रुपए उसके बचे। बचे कितने? सेविंग कितनी हुई बेटा, सेविंग कितनी हुई बताओ तो? सेविंग बराबर नौ हजार चार सौ पचास। कह रहा है कि कितना परसेंटेज इनकम वो बचाता है, तो अगर मैं परसेंटेज सेविंग की बात करूं, अगर मैं परसेंटेज सेविंग की बात करूं तो इतना सेविंग कर रहा है, नौ हजार चार सौ पचास रुपया सेविंग कर रहा है। और कितने में? टोटल इनकम तो उसकी सत्ताईस हजार थी ना बच्चे, तो टोटल इनकम थी सत्ताईस हजार और इतनी सेविंग कर रहा है। परसेंट निकालने के लिए सौ से गुना कर देंगे। देखो जीरो से जीरो जो जा रहा है तो जाने दो, जीरो से जीरो गया, ये भी गया, यानी कि नौ सौ पैंतालीस में सत्ताईस का हमें भाग देना है, तो बीस तिहाई साठ, सात त्रिक इक्कीस, सत्ताईस तिहाई इक्यासी ये हो गया, सत्ताईस तिहाई इक्यासी, एक सौ पैंतीस, तो दो पच्चीस दस, यानी कि पैंतीस परसेंट की सेविंग वो कर रहा है। कितने परसेंट की सेविंग? पैंतीस परसेंट की सेविंग, पैंतीस परसेंट की बचत कर रहा है, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन देखो, ये रहा, क्या कह रहा है, अनमोल ने कविता को सोलह हजार दिए, कविता ने उससे पच्चीस परसेंट कम रवि को दिए तथा रवि ने पच्चीस परसेंट अधिक मुस्कान को दिए, तो मुस्कान को कितने रुपए मिले? कौन कौन है भाई? अनमोल है, अनमोल है, ओहो अनमोल, अनमोल है, और क्या है, कविता है, कविता है, रवि है और मुस्कान है, और मुस्कान है। सुनो ये क्या कह रहा है कि कविता, अनमोल ने कविता को सोलह हजार दिए, तो भाई अनमोल ने कविता को कितने दिए? सोलह हजार रुपए, तो कविता के पास हो गए सोलह हजार रुपए। कविता ने उससे पच्चीस परसेंट कम रवि को दिए, तो कविता के पास जितना भी है इसका पच्चीस परसेंट कम, तो कविता के पास कितना है? सौ परसेंट है। हमेशा सौ परसेंट तो मानते हैं, जितना टोटल वैल्यू होती है उसको अपन बोलते हैं सौ परसेंट। अब ये सौ परसेंट से पच्चीस परसेंट कम रवि को दे रही है, यानी कि सौ परसेंट माइनस पच्चीस परसेंट तो बराबर पचहत्तर परसेंट ये रवि को दे रही है। हाँ जी ठीक है, ठीक है। तो सोलह हजार का सोलह हजार का पचहत्तर परसेंट जो होगा, पचहत्तर जो परसेंट होगा, पचहत्तर बटे सौ हो जाएगा, है कि नहीं? पचहत्तर बटे सौ, डबल जीरो से डबल जीरो गया। अब हम देखें तो सोलह पचे अस्सी और हासिल आठ और सोलह सते एक सौ बारह आठ एक सौ बीस, तो यानी कि बारह हजार रुपया उसने किसको दिया बेटा? बारह हजार रुपया उसने किसको दिया? रवि को दिया। कविता ने बारह हजार रुपए रवि को दिए। अब रवि के पास कितने रुपए हो गए? बारह हजार रुपए रवि के पास हो गए। अब रवि क्या कर रहा है? रवि जो है मुस्कान को पच्चीस परसेंट ज्यादा दे रहा है। तो रवि के पास कितने रुपए हैं? सौ परसेंट रुपए। अगर हम परसेंटेज में बात करें तो सौ परसेंट रुपए रवि के पास है, पच्चीस परसेंट ये ज्यादा दे रहा है, यानी मैं बोल सकता हूं कि रवि एक सौ पच्चीस परसेंट रुपए मुस्कान को दे रहा है, एक सौ पच्चीस परसेंट रुपए। तो एक सौ यानी कि बारह हजार का एक सौ पच्चीस प्रतिशत अगर मैं निकालूं तो बारह हजार गुणे एक सौ पच्चीस बटे सौ हो जाएगा। डबल जीरो से डबल जीरो तो जा रहा है, तो जाने दो जी, जाने दो, है ना, जाने दो। अब देख लेते हैं यहाँ पे ये गुणा उणा करके, रुक जाओ, एक काम करते हैं, रुको रुको रुको, एक काम करते हैं, ये काटने से बढ़िया ना, ये पच्चीस पच्चीस चौके सौ और पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस जल्दी कट जाएगा, और ये चार तिहाई बारह तो तीन हजार ये हो गया, तीन पच्चीस पंद्रह हजार रुपए, यानी कि पंद्रह हजार रुपए जो है किस, किसको मिले? मुस्कान को पंद्रह हजार रुपए मिल रहे हैं। कितने रुपए? पंद्रह हजार रुपए मुस्कान को मिल रहे हैं। आगे बात समझ में, सिंपल है कि अनमोल के पास सोलह हजार रुपए थे, उसने कविता को दे दिया, कविता ने पच्चीस परसेंट अपने पास रख लिए और पचहत्तर परसेंट रवि को दिए, तो सौ में से पच्चीस परसेंट घटाया, पचहत्तर परसेंट रवि को उसने दिया, तो सोलह हजार का पचहत्तर परसेंट निकाल लिया, रवि को मिल गए बारह हजार रुपए। अब इस बारह हजार में पच्चीस परसेंट और जोड़ के उसने मुस्कान को दे दिए, दे दिए ना, तो मुस्कान को दे दिए, तो बारह हजार का एक सौ पच्चीस परसेंट हमने निकाला and we got fifteen thousand rupees, that is C, option number C is the correct option. अरे ये बात समझ में। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन में। देखो ये रहा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, कह रहा है कि चीनी का मूल्य पच्चीस रुपए प्रति किलोग्राम था, लेकिन नए बजट में चीनी के मूल्य में तीस परसेंट की वृद्धि हो गई, तो चीनी का नया मूल्य ज्ञात कीजिए। अरे सुनो, चीनी पहले मिल रहा था पच्चीस रुपए का मिल रहा था, कितना? पच्चीस रुपए का, अभी तीस परसेंट तीस परसेंट इंक्रीज हो गया, तो भाई पहले सौ परसेंट था और अभी तीस परसेंट बढ़ गया, तो मैं क्या बोल सकता हूं कि ये एक सौ तीस परसेंट हो गया है ना जी, एक सौ तीस परसेंट हो गया, तो पच्चीस परसेंट का एक सौ तीस परसेंट निकाल लो, तो पच्चीस सॉरी पच्चीस का एक सौ तीस परसेंट, तो पच्चीस गुणे एक सौ तीस और बटे में सौ कर दो बेटा, तो देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, पच्चीस चौके सौ और पच्चीस करने पच्चीस, तो एक सौ तीस बटे चार यानी कि चार तिहाई बारह, एक दस, चार दूनी आठ, बत्तीस दशमलव पाँच, बत्तीस दशमलव पाँच, बत्तीस दशमलव पाँच रुपया करेक्ट आंसर। नया नया मूल्य क्या है? बत्तीस दशमलव पाँच रुपया।
अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर थर्टी देखो, यदि चावल के मूल्य में पांच परसेंट की बढ़ोतरी करने पर बिक्री में दस परसेंट की कमी हो जाती है तो आय में कितने प्रतिशत की वृद्धि या कमी होगी। ध्यान से सुनना बात कि चावल के मूल्य में पांच परसेंट की बढ़ोतरी कर दी गई, तो मान लो कि चावल ये पहले का मूल्य है और ये बाद का मूल्य है, है ना, ये बाद का मूल्य है। एक चीज सुनो कि ऐसे सुनो, तुम ऐसे सुनो, रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, तुम ऐसे सुनो कि ये पहले था, ये पहले था और ये बाद में था। तो पहले पहले जो चावल पहले पहले देखो, पहले ये कितने मिल रहा था, मान लो कि पहले सौ रुपए मिल रहा था, तो अभी तो पहले ये सौ रुपए में मिल रहा था, चावल के मूल्य में पांच परसेंट की बढ़ोतरी हमने कर दी, तो पहले सौ रुपए मिल रहा था, पांच परसेंट बढ़ा दिया तो अब एक सौ पांच रुपए मिल रहा है, है ना। बिक्री में दस परसेंट की कमी हो जाती है, तो भाई ये मूल्य है, ये जो है मूल्य है, और ये मान लो बिक्री है कि कितना बिक रहा है। तो हमेशा एक बात याद रखना कि ये मान लो आय है, तो मूल्य गुणे बिक्री बराबर आय होता है, ये चीज ध्यान रखना, मूल्य गुणे बिक्री बराबर आय, आय होता है। तो देखो पहले जब सौ रुपए दाम था तो आप मानो कि जब सौ रुपए चावल का दाम था तो सौ किलो बिकता था, ऐसे मानो सौ किलो चावल का सौ रुपए एक किलो का दाम था तो सौ किलो बिकता था, और अभी दाम बढ़ के एक सौ पांच रुपया हो गया तो बिक्री में दस परसेंट की कमी हो गई, यानी जहां सौ रुपए सौ किलो पहले बिकता था वहां अभी नब्बे किलो ही बिक रहा है। देखो दाम बढ़ा सौ से एक सौ पांच हुआ, बिक्री घटी सौ से नब्बे हो गया। तो जो आय होगा, इनकम होगा, वो इन दोनों का गुणा ही तो होगा ना भाई। तो पहले जो इनकम थी सौ गुणे सौ बराबर पहले इनकम थी हमारी दस हजार, और दूसरी बार जो इनकम आई वो देखो नौ पजे पैंतालीस ये हो गया, और नौ एक कम नौ, नौ सौ पैंतालीस, नौ हजार चार सौ पचास। यानी कि आप समझो कि आय में कितने प्रतिशत की वृद्धि या कमी होगी। पहले कोई व्यक्ति दस हजार कमाता था, अभी नौ हजार चार सौ पचास कमा रहा है, तो मैं बोल सकता हूं ना कि कमी हुई। अरे सीधा सीधा दिख रहा है भाई कि कमी हुई है। हाँ जी बिल्कुल मास्टर बोल सकते हो कि कमी हुई है, कमी तो हुई है। कितने की कमी हुई है? चार हजार, नौ हजार चार सौ पचास है, यानी कि मैं बोल सकता हूं कि पांच सौ पचास रुपए की कमी हुई है। पहले दस हजार कमाता था, अभी नौ हजार चार सौ पचास ही कमा रहा है, यानी कि उसकी इनकम कम हो गई है, पांच सौ पचास रुपए कम हो गई है ना। तो परसेंटेज कमी निकालने के लिए, परसेंटेज कमी निकालने के लिए कितनी कमी हुई, तो 550 की कमी हुई। कितने में कमी हुई, तो दस हजार रुपया मिल रहा था पहले, उसकी इनकम दस हजार थी, अभी दस हजार में 550 की कमी हो गई, तो दस हजार में 550 की कमी हो गई, तो ये दस हजार नीचे रखो, परसेंटेज में गुणे सौ कर दो। तो यहाँ पे देखो बेटा, ये डबल जीरो से डबल जीरो कट गया, एक जीरो से एक जीरो कटा, यानी कि फाइव पॉइंट फाइव परसेंट की फाइव पॉइंट फाइव परसेंट की कमी हो गई।
कितनी कमी हो गई? 5.5 परसेंट की कमी हो गई, ठीक है। तो इनकम में कमी हुई हमारी 5.5 परसेंट की कमी। बी ऑप्शन हमारा सही आंसर है, ठीक है। अच्छा लगा, चलो। और नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, ये क्वेश्चन भाई तुम्हारे लेवल से थोड़ा सा ज्यादा अच्छे लेवल का है। इसको मैंने वैसे मैंने अपने कोर्स के अंदर भी, ARJUN Batch के अंदर भी बता रखा है, और आ, मैंने तुम्हें इसको डीपीपी में भी सॉल्व करवाया हुआ है, है ना। तो परसेंटेज का डीपीपी आप सभी जरूर से देखना बेटा, जरूर देखना परसेंटेज की डीपीपी, प्लीज आप उसे जरूर देखना। परसेंटेज की डीपीपी आप देखोगे तो पता चलेगा कि भाई कितने सारे क्वेश्चंस अच्छे अच्छे हमने कराए हुए हैं। तो उस उस डीपीपी का ये क्वेश्चन है, तो आप सभी उसको जरूर से देखना। और ये तुम्हारे लिए अभी होमवर्क रहेगा, देखता हूं कि कितने लोग इसको कर पाते हैं। वैसे इस लेवल का क्वेश्चन तुम्हारे पेपर में नहीं आएगा, मैंने एक थोड़ा टेस्ट लेने के लिए तुम्हारा ये रख दिया था कि देखें ये कर पाते हो कि नहीं आप लोग। ये क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है, कर लेते हो तो बहुत ही बढ़िया, सोने पे सुहागा है। अगर ऐसे क्वेश्चन कर पाते हो तो मान के चलो कि तुम्हारी प्रैक्टिस बहुत ही मजबूत है मैथमेटिक्स की, है ना, बहुत बहुत अच्छी प्रैक्टिस कर रहे हो अगर ये क्वेश्चन कर लेते हो तुम तो। तो ये क्वेश्चन जरूर से करना, अच्छा क्वेश्चन है। और कमेंट सेक्शन में मुझे लिख करके बताना कि कितने सारे बच्चों ने ये क्वेश्चन कर लिया है। मास्टर अपना दिल जरूर देगा, एक हार्ट एक उसको जरूर देगा उसके कमेंट को। तो ये तुम्हारा रिवॉर्ड है, रिवॉर्ड लेने के लिए जरूर से क्वेश्चन सॉल्व करें। बाकी अगर अभी तक आपने फिफ्टी मॉडल पेपर की सीरीज नहीं ली है तो जरूर से इसको परचेस करें ऐप में जाकर के, द्रोण स्कूल ऐप के अंदर, क्योंकि ये भैया तुम्हारी नैया यही पार लगाने वाली है फिफ्टी मॉडल पेपर की सीरीज। इससे बाहर क्वेश्चन बिल्कुल भी नहीं आते और सभी के सभी क्वेश्चन इससे पूछे ही जाते हैं। फिफ्टी मॉडल पेपर की series with solution Drona school के ऐप के अंदर आप सभी को मिल जाएगा। चलो, उम्मीद करता हूं कि वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक करना और अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर करना, सब्सक्राइब करना चैनल को अगर अभी तक नहीं किया है तो। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा, धन्यवाद।